एक विकल्प देने वाला भी नहीं है सिस्टम नोटिफिकेशन को देखते ही अथर्व फूट फूट करहन से अथर्व को एपिक क्वेस्ट को अस्विकार करने का अधिकार भी नहीं था अथर्व वास्टव में भ्रमित था कि फैंटेसी एक सटिंग विशर वास्टव में इस एपिक क्वेस्ट को कैसे पूरा करने में काम्याब रहा सिध्धान्त रूप में वह खोज को पूरा करने में सक्षम नहीं होना चाहिए, भले ही उसने पूरे कालपनिक तीर्थ का प्याग कर दिया हो जब क्रेडिट में परिवर्तित किया गया, तो 30,000 सोने के सिखे 300,000,000 क्रेडिट के बराबर थे इतने पैसे से कोई बड़ी कंपनी भी खरीच सकता है इसके अलावा, 300,000,000 क्रेडिट अर्जित करने की कठिनाई की तुलना में वास्तव में गौड्स डोमेन में 30,000 स्वर्ण अर्जित करना बहुत कठिन था अथर्व के लिए वास्तवित्ता में अभी 300,000,000 क्रेडिट अर्जित करना असंभव था सच कहूं तो अगर वह ऐसा करने में सक्षम होता तो वह बहुत पहले ही ऐसा कर चुका होता भगवान के डोमेन को खेलने में परिशानी क्यों होती है हाला कि यहां अभी भी उसके लिए बहतर होगा कि वह खुद को गौड्स डोमेन में विक्सित करे क्योंकि गौड्स डोमेन में अधिक संभाव नाए थी God's domain में credit अर्जित करना वास्तव में credit अर्जित करने की तुलना में बहुत तेज होगा महा महिम ये अथर्व अब से पूरी स्टार स्ट्रेक ट्रेडिंग फर्म आपके नियंतरण में होगी आप जो भी आदेश देंगे हम उसका पालन करेंगे साथ ही मैं आपको किसी से मिलवाना चाहूंगा अगर महा महिम को किसी चीज की जरूरत है तो बस उसे बताएं हेंरी ने एक बार ताली बजाते हुए कहा इस समय कार्याले के बड़े दर्वाजे अचानक खुल गए और सुनहरे सुनहरे बालों वाली एक खूबसूरत लड़की ने कार्याले में कदम रखा नीली आखों वाली लड़की ने बैंगनी रंकी एक सुन्दर पोशाक पहनी थी उसकी पोशाक के किनारे लाल कालीन वाले फर्श से टकरा गए लड़की का गोरा और सुन्दर चहरा था और उसके लंबे लहराते बाल जो उसके नितमबो तक पहुँचे थे, हवा में हिलते डुलते थे उसकी चूडियों ने उसकी समुद्र नीली बाएं आख को ढख दिया, जबकि उसकी खुली हुई दाहिनी आख एक चमकदार नीले रतने की तरह लग रही थी जैसे ही वो अथर्व और प्रेसिडेंट हेनरी के करीब गई, उसके पतले लाल होठोन ने एक शांत, फिर भी आकरशक मुस्कान बनाई अन्ना, आज से महामहिम ये अथर्व स्टारस्ट्रीक ट्रेडिंग फर्म के कार्यवाहक अध्यक्ष होंगे, जबकि आप महामहिम के सहायक होंगे आपको महामहिम की ठीक से मदद करनी चाहिए, समझे हेनरी ने पूछा हाँ, राश्टरपति. मैं महामहिम ये अधर्व को निराश नहीं करूँगा. जिसके बाद हेंडरी ने अधर्व पर मुसकराते हुए कहा, महामहिम ये अधर्व, आज से स्टारस्ट्रीक ट्रेडिंग फर्म का भाग्य आपके हाथों में होगा. अन्ना स्टारश्ट्रीक ट्रेडिंग फर्म से बहुत परिचित हैं और वह बहुत बुद्धिमान और सक्षम भी हैं यदि आपके पास कोई आ गया है तो कृप्या उसे उन्हें पूरा करने में संकोच न करें सिस्टम प्लेयर ने NPC अड्मिनिस्ट्रेशन सिस्टम को सक्रिय कर दिया है कृप्या अपने अधिनस्ट NPCs को प्रबंधित करने के लिए NPC व्यवस्थापन इंटरफेस को कॉल करें हेंरी की मुस्कान देखकर अन्ना के आकरशक रूप के अलावा अधर्व थोड़ा दंग रह गया वह लगभग महसूस कर सकता था कि उसके माथे से ठंडा पसीना टपक रहा है हेंरी को सपष्ट रूप से चिंता थी कि अधर्व उनकी मदद करने में अपना सब कुछ नहीं देंगे इस प्रकार हेंरी ने अधर्व को यह लाब दिया था जुर्माना फिर स्टारश्ट्रीक ट्रेडिंग फर्म का मामला मुझ पर छोड़ दें अधर्व फूट फूट करहन से उसने कभी नहीं सोचा था कि उसे इश्वर के क्षेतर में एक सुन्दर सहायक मिल सकता है एक गिल्ड लीडर भी इस तरह के व्यभार का आनंद नहीं उठाएगा साथ ही अधर्व ने इस बात से राहत महसूस की कि उन्हें स्टारश्ट्रीक ट्रेडिंग फर्म को 30,000 गोल्ड देने की आवश्चक्ता नहीं थी इसके बजाए उसे केवल ट्रेडिंग फर्म को 30,000 गोल्ड बनाने में मदद करने की जरूरत थी निससंदे खोज की कठिनाई बहुत कम हो गई थी तुरंट अथर्व ने NPC प्रशासन इंटरफेस की जाज करते हुए सिस्टम इंटरफेस को बुलाया इना ये अथर्व के सहायक लिंग महिला आयूक 20 वफादारी 50 आकरशन 86 काया 60 बुद्धी 91 स्तर 50 हिमाचल प्रदेश 10,000 उसकी बुद्धी इतनी उची है प्रदर्शित जानकारी को देखकर अथर्व हैरान रह गए गौड्स डोमेन में विजदम ने NPC की क्षमता का निर्धारन किया आम तौर पर NPC में 50 अंकों से अधिक की बुद्धी नहीं होती यदि NPC की बुद्धी 60 अंक तक पहुँच जाती है तो वे भगवान के डोमेन में असाधारन स्थिती प्राप्त करेंगे इस बीच बुद्धी में 70 अंक वाले आम तौर पर टीर 2 जादूगर थे NPC के लिए जिनके पास बुद्धी में 90 अंक थे वे आम तौर पर शर्लिन टीर 3 दिव्य अधिकारी जैसे पात्र थे हाला कि एना शर्लिन से कहीं अधिक अध्धुत थी शर्लिन की टीर 3 कक्षा थी इसलिए उसकी विशेश्टाओं में व्रिध्धी हुई होगी जिसके परिनामस्वरूप उसकी बुद्धी 90 अंक तक पहुँच गई होगी हाला कि अभी अना की कोई क्लास नहीं थी अगर एना टीर 3 की कक्षा में आती है तो उसकी बुद्धी 100 अंकों से अधिक हो जाएगी हाला कि यह केवल 10 अंकों का अंतर था बुद्धी धीमी हो गई क्योंकि यह उच्च संख्या में पहुच गई इसी तरहां प्रज्या में एक बिंदू के बीच का अंतर भी अधिक हो जाएगा बुद्धी में 100 अंकों के साथ एक NPC White River City के Magistrate वीसमैन के बराबर था जो एक शीर श्टियर चार विजार था इतने शक्तिशाली अधिनस्थ के साथ अथर्व के मूर में बहुत सुधार हुआ हाला कि 30,000 गोल्ड एक बहुत बड़ी रकम थी अगर अथर्व ने इसे Star Strict Trading Firm के माध्यम से अर्जित किया होता तो उसके पास अभी भी सफल होने की आशा का एक धागा होता चुंकि वह पहले से ही प्रतिदिन 100 स्वन अर्जित करने में सक्षम था यदि उसने Star Strict Trading Firm के प्रभाव का उपियोग किया तो उसके पास 30,000 सोने के सिक्के अर्जित करने की बहुत अधिक संभावना थी आखिरकार Star Strict Trading Firm की आठ शहरों में स्थित दुकाने थी और उनमें से हर एक संबंधित शहर के व्यापार्क शेपरों के केंदर में थी इस बीच इन आठ शहरों की कुल आबादी 5 मिलियन खिलाडियों से अधिक हो गई इतने बड़े खिलाडी आधार के साथ अधर्व के लिए पैसा कमाना बहुत आसान होगा इस बिंदु तक सोचते हुए प्रेना की एक किरण ने अधर्व को जगजोर दिया इस पूरे समय में उन्होंने वाइट रिवर सिटी में एक दुकान खोलने की सोची केवल उसके पास ऐसा करने के लिए परियाप्त प्रतिष्ठा या धन नहीं था आखिरकार व्यापार चेत्र के भी तरस्थित एक दुकान खरीदने का जिक्र नहीं है यहां तक की वाइट रिवर सिटी की सबसे सस्ती दुकान के लिए भी खिलाडियों को एक हजार से पांच हजार सोने के सिक्कों के अलावा पांच सौ वाइट रिवर सिटी प्रतिष्ठा अंग की आवश्चकता होती है हालां की कीमत अधिक लग रही थी वास्तव में यह उतना महंगा नहीं था जितना कोई सोच सकता है आखिरकार एक दुकान खरीदने का सबसे कठिन हिस्सा आवश्चक 500 प्रतिष्ठा अंग था जब तक खिलाडी 500 वाइट रिवर सिटी प्रतिष्ठा अंग प्राप्त करते हैं तब तक बहुत समय बीच चुका होता है और उन्हें एक दुकान खरीदने के लिए आवश्चक सिक्के एकत्र करने में काफी समय लग जाता है इसके अलावा उस समय के सिक्के उतने मूल्यवान नहीं होंगे जितने अभी हैं उस समय एक सोने का सिक्का अधिक से अधिक 200 क्रेडिट के बराबर होगा वर्तमान स्थिती के विपरीट जहां एक चांदी का सिक्का एक सौ से अधिक ट्रेडिट के लिए बेचा जा सकता है स्थिती किस और इशारा करती है अधर्व से बहतर कोई नहीं समझ सकता था कुछ ही समय बाद अन्ना के नेत्रित्व में अधर्व ने स्थिती ट्रेडिंग फर्म का दौरा करने के लिए राश्ट्रपती कार्याले छोड़ दिया सच में हालां की यहां तक की जगह की खोज किये बिना अधर्व को पहले से ही स्थारस्ट्रेड ट्रेडिंग फर्म की पूरी समझ थी NPCs खिलाडियों से इस माइने में भिन्न थे कि वे केवल सामान ये सामान ही बेच सकते थे यहां तक की उनके द्वारा बेचे जाने वाले उपकरण भी कॉमन रैंक के थे और बहुत कम ही बिक्री के लिए कांस्यर रैंक वाली वस्तु होगी हाला की यह पूरी तरह से एक अलग कहानी होगी यदी स्टोर एक खिलाडी द्वारा चलाया जाता है बाकी सब चीजों के उपर अथर्व स्टार मून किंगडम के आधिकारिक तौर पर स्विकार किये गए चीफ फोर्जर भी थे जिस तरह एना ने स्टार स्ट्रेक ट्रेडिंग फर्म के आसपास अथर्व का मार्क दर्शन किया कुछ खिलाडी जो भोजन, पानी, स्ट्रॉल और और औशधी जैसी कुछ आवश्चकताएं खरीदने आये थे जब उन्होंने दोनों को देखा तो वे तुरंत भौचक रह गए वह NPC सुन्दर है बस वह खिलाडी कौन है? क्या वह महिलाओं को पाने में बहुत अच्छा नहीं है? वह एक NPC बहन को भी उतारने में काम्याब रहे हैं यह नहीं चलेगा, मुझे सिखाने के लिए मुझे उसे मनाने की जरूरत है अथर्व और अन्ना के एक साथ चलने के दृष्ष ने तुरंत बहुत सारे खिलाडियों का ध्यान आकर्शित किया वास्तव में ऐसा ध्यान केवल अन्ना की सुन्दर्ता के कारण नहीं था यह इस तथ्य के कारण भी था कि अथर्व एक महिला एनपीसी के साथ जुडने में काम्याब रहे थे इस तरह का कारणामा सिर्फ एक खूबसुरक महिला खिलाडी के साथ होने से कहीं ज्यादा आश्चर्यजनक था अंगिनत पुरुष खिलाडियों ने एशिया में अथर्व को देखा इस बीच यह जानकारी एक तूफान की तरह पूरे मंच पर फैल गई विशेश रूप से अथर्व और अन्ना के सेस एरिया में टहलते हुए फुटेज यह फुटेज खिलाडियों के बीच एक संसनी बन गया और इसने उन्हें गौड्स डोमेन पर एक नया दृष्टिकोन प्राप्त करने की अनुमती दी सौभाग्य से अथर्व ने उस समय अपने असली रूप का इस्तिमाल नहीं किया था इसके बजाए उन्होंने ब्लाक फ्लेम की पहचान पहनी थी यह पर्याप्त होना चाहिए अथर्व ने आसपास के दर्शकों को देखा और एक फीकी मुस्कान दिखाई उसने अन्ना को टहलने के लिए बाहर आने के लिए जो कारण बताया था वह ध्यान आकर्शित करने के लिए ही था फिर उन्होंने एना से बात की मैंने स्टारश्ट्रीक ट्रेडिंग फर्म के बिजनेस मॉडल को बदलने का फैसला किया है मुझे आश्चर्य है कि क्या यह ठीक होगा एना की आखें अचानक आश्चर्य से फैल गई उसने अथर्व को एक ध्रमित अभिव्यक्ति के साथ देखा जैसा उसने सोचा था उसने अभी कारिवाहक राश्ट्रपती के रूप में पद संभाला है फिर भी वह पहले से ही इतनी सासिक और निनायक कारवाई कर रहा है क्या यह व्यक्ति वास्टव में एक व्यापारिक कौतुक है? हाला कि अथर्व उसका बॉस था इसके अलावा राश्ट्रपती हेंरी ने पहले ही उसे अथर्व को सुनने का निर्देश दिया था इसलिए उसने अपना सिरहिलाते हुए कहा यदि महामहिम व्यवसाय मॉडल को बदलना चाहते हैं तो मुझे आश्चर्य है कि आपके महामहिम को मुझसे क्या करने की आवश्चक्ता है बहुत सरल मैं सासी लोगों को मेरे लिए शिल्प वस्तूओं को किराय पर लेना चाहता हूं फिर उनके द्वारा तयार की गई बस्तूओं को बेचना चाहता हूं इसलिए मैं चाहता हूं कि आप हमारी आठ दुकानों की मरमत के लिए किसी को बुलाएं इमारत की पहली और दूसरी मन्जिलों का उप्योग हमारे माल को बेचने के लिए किया जाएगा जबकि चौथी से छठी मन्जिलों को कार्यक्षेतर के रूप में फिर से बनाया जाएगा साथ ही यहाँ खबर भी लोगों तक पहुँचाएं कि हम लाइफस्टाइल प्लेयर्स को हायर कर रहे हैं चाहे वे सामान्य लोग हो या साहसी जब तक वे हमारे मानकों तक पहुँचते हैं हम उन्हें दूसरों की तुलना में 30% अधिक की पेशकश करेंगे इस बात को सुनकर अन्ना के होश उर गए यह सिर्फ बिजनेस मॉडल में बदलाव नहीं था यह व्याभारिक रूप से व्यवसाय का परिवर्तन था अधर्व के आदेश के तुरंत बाद अन्ना ने आवश्यक तयारी शुरू कर दी एक सामान्य एनपीसी की तुलना में अन्ना बहुत ही चतुर थी कुछ ही समय में उसने अधर्व के अनुरोध को पूरा कर लिया था जिस समय अधर्व ने मंथन किया कि कैसे वह 30,000 गोल्ड अर्जित करने के लिए Staristrick trading firm का उपयोग करने जा रहे थे पूरे Staristrick trading firm ने भी इसका नवीनी करण शुरू कर दिया था अथर्व के अनुरोध के बाद पहली और दूसरी मन्जिलों को बिक्री काउंटरों से सुसज़िक किया गया था पहली मन्जिल केवल आमतोर पर इस्तिमाल की जाने वाली वस्तूओं की बिक्री करती थी जबकि दूसरी मन्जिल पर उत्तम और कीमती सामान बिक्ते थे इस बीच, Life Style खिलाडियों के लिए कार्यशालाओं में चौथी से चठी मन्जिलों का नवीनी करण किया गया उन तीन मन्जिलों में से चौथी मन्जिल में केवल फोरजिंग रूम शामिल थे जबकि पांचवी मन्जिल में पोशन मेकिंग रूम शामिल थे चटी मन्जिल में शेश वर्गों के लिए कारिशालाएं और NPC और खिलाडियों दोनों के उप्योग के लिए एक गोदाम शामिल था इस बीच, Star Strait Trading Firm के नवीनी करण ने कई खिलाडियों का ध्यान आकरशित किया था अथर्व और अन्ना के फुटेश के कारण बहुत सारे खिलाड़ी उच्सुकता से देखने के लिए ट्रेडिंग फर्म पहुँचे थे फिर भी जब तक वे पहुँचे उन्होंने पाया कि Star Strait Trading Firm वास्तव में मरम्मत के दौर से गुजर रही थी इस स्थिती ने सभी खिलाडियों को और भी उच्सुक बना दिया बस यहां क्या चर रहा था महामहिम ये अथर्व आपके द्वारा अनुरोधित मामला पूरा हो गया है क्या महामहिम के पास कोई अन्य निर्देश है अथर्व के पास जाते हुए एना धीरे से बोली उसके चहरे पर एक शांत मुस्कान थी अच्छा आपने कितने लोगों को भर्ती करने का प्रबंधन किया अथर्व ने पूछा आठ शहरों से हमने 245 औशधी निर्माताओं की भर्ती की है उन में से 209 बेसिक पोर्शन में कर्स हैं उन 30 इंटर्मेडियेट पोर्शन में कर्स हैं और 7 एडवास्ड पोर्शन में कर्स हैं इसके अलावा हमने 228 जालसाजों की भी भर्ती की उन में से 188 बेसिक फोर्जर्स हैं 31 इंटर्मेडियेट फोर्जर्स हैं और नौ एडवास्ट फोर्जर्स हैं। अन्ना ने एक नाम सूची निकाली और उसे टेबल पर रख दिया। यह काफी है अथर्व बहुत संतुष्ट थे क्योंकि उन्होंने सूची में NPC की संख्या को देखा। यदि पहले दरजे के गिल्ड के उपरी प्रबंधन ने ऐसी संख्या देखी तो वे निश्चित रूप से सुधार से परे चौक जाएंगे। आखिरकार ये सभी असली औशधी निर्माता और जालसाच थे, वे प्रशिक्षु नहीं थे। इस तरह के एक भयावबल के साथ कोई तीसरे दरजे के गिल्ड को तुरंट सुपर गिल्ड में बदल सकता है। पक्ष उनकी थोड़ी कम दक्षता, धीमा सुधार और बहुत कम विकास शमता थी। महा महिम मुझे लगता है कि इतना अधिक वेतन देना उचित नहीं है। चुंकि हम इतने सारे लोगों को काम पर रख रहे हैं, इसलिए हमें समान रूप से बड़ी संख्या में सामगरी भी उपलब्ध करानी होगी। इस सौदे से हमें भारी नुकसान होगा। अगर हम इसी रास्ते पर चलते रहें, तो एक महीने की बात ही क्या, स्टार स्ट्रीक ट्रेडिंग फर्म दस दिनों के भीतर दिवालिया हो जाएगी। अन्ना ने चिंतित हो कर कहा। इन सभी लोगों को नियुक्त करने के लिए स्टार स्ट्रीक ट्रेडिंग फर्म ने बाजार मूल्य से 30% अधिक की पेशपश की थी। व्यापारिक फर्म को भी इन शिल्पकारों की विफलताओं को जिलना पड़ा। यह तो बस पागलपन था। इसके अलावा, चाहे वह औश्धी हो या उपकरण कोई भी उन्हें बहुत पैसा नहीं कमा सकता था। इन वस्तुओं की विक्री समान रूप से ओसत रही। केवल वे मास्टरस्तर के पात रही अपने शिल्प से बहुत पैसा कमा सकते हैं। अभी वे इतने सारे लोगों को भरती करके केवल नुकसा उठा रहे थे। इना वास्तव में समझ नहीं पा रही थी कि अधर्व इन सभी लोगों को यहां काम करने के लिए क्यों आमंत्रित करेगा। क्या इन कारीग्रों से तयार उत्पाद खरीदना बहतर नहीं होगा। इस तरह उनकी ट्रेडिंग फर्म को कोई नुकसान नहीं उष्धी निर्माताओं को लगातार बेसिक रिकावरी उष्धी और बेसिक मैना रिजनरेशन आउष्धी बनाने के लिए राजी करना जो विय बनाने में माहिर हैं। जब खिलाडी सामगरी प्रदान करते हैं, तब भी ये NPC इन खिलाडियों के लिए कुछ भी बनाने से इंकार कर देंगे। हाला कि इन NPCs को आइटम बनाने के लिए एक नकारात्मक पहलू था। सीधे शब्दों में कहें तो वे धीमे थे। एक दिन में वे जितने आइटम बना सकते थे, उनकी संख्या निश्चित थी। लाब के लिए NPCs की सफलतादर बहुत अधिक थी, इसलिए उन्होंने उतनी सामगरी बरबाद नहीं की जितनी की खिलाडियों ने की थी। इस बीच, गौड्स डोमेन के बाद के चरनों के दोरान, जैसे जैसे खिलाडी निर्मित वस्तुएं बहुत आयत में बढ़ती गई, वैसे वैसे इन NPCs की उप्योगिता कम होने लगेगी। अभी हालांकी ये फोर्जर्स और पोशन में कर्स अथर्व के लिए बहुत काम के थे। NPC से खरीद के लिए उपलब्ध थी, और प्रत्येक दिन केवल एक सीमित मात्रा में ही बेची जाती थी। वे ऐसे आइटम थे जिनका आनंद लेने का भगवान के डोमेन के अधिकांश खिलाडियों के पास कोई मौका नहीं था। यदि ये NPC पोशन में कर्स इन दो आउश्धियों को तयार करते हैं, तो उनकी सफलता दर 70% से अधिक होगी। एक मध्यवर्ती पोशन बनाने के लिए आवशक सामगरी केवल 30 से 40 तामबे के आसपास थी, फिर भी प्रत्येक पूर्ण बोतल 5 से 6 चांदी के सिकों में बिख सकती थी। अगर अधर्वने काम पर रखने की लागत घटा दी, तो भी वह 4 से 5 चांदी के सिकों का लाप कमाएगा। फोर्जिंग अप्रेंटिस और एक आधिकारिक फोर्जर की सफलता दर की तुलना करते समय पूर्व कैसे बाद वाले पर जीत की उम्मीद कर सकता है। और विटस्टोन बनाने के लिए आवशक सामगरियों को इकठा करने की जरूरत थी। हाला कि अथर्व इससे डरे नहीं थे। इंटर्मेडियेट रिकावरी पोर्षन और इंटर्मेडियेट मैना रिजनेशन पोर्षन बनाने के लिए आवशक जड़ी बुटिया बहुत महंगी नहीं थी। आखिरकार ये जड़ी बुटिया अभी खिलाडियों के लिए बिलकुल बेकार थी। इस समय गौड्स डोमेन के खिलाडी अभी भी अप्रेंटिस पोर्षन मेकर्स थे। बेसिक रिकावरी पोटेंशिल बनाना पहले से ही प्रभावशाली था। वे बेकार सामगरी को बेकार आउशधी बनाने के लिए परिशान क्यों करेंगे। नतीस्तन इंटर्मीडियेट रिकावरी पोर्षन और इंटर्मीडियेट मैना रिजनरेशन पोर्षन तयार करने के लिए आवश्यक जड़ी बूटियां बहुत सस्ती थी। जहां तक हार्ड स्टोन्स की बात है अथर्व चिंतित नहीं थे। आखिरकार उनके गोदाम में अभी भी एक विशाल स्टॉक था। इन NPC जालसाजों के लिए उनके पास लंबे समय तक परियाप्त था। इसके अलावा वह उन्हें एकवा रोज से खरीदना भी जारी रख सकता था। उसे सक्त पत्थरों की बिल्कुल भी कमी नहीं होगी। एक धेर एक सोने चालीस चांदी के सिपकों के लिए बेचेगा। जब तक वह उन्नत वेटस्टोंस को दूसरी मंजिल पर रखता है, तब तक अधिकांश खिलाडी इसके लिए लड़ेंगे विशेश रूप से बड़े गिल्ड। अकसर नुकसान में सिर्फ एक परसेंट का अंतर बॉस के चापे की जीत या हार तय कर सकता है। इस बीच उन्नत वेटस्टोंस ने हथियार की क्षती में तीन परसेंट की व्रिधी प्रदान की। तो विभिन गिल्ड जो वर्तमान में कालकोठरी पर छापा मारने की हडबडी में थे, इस मद से कैसे चूक सकते हैं। वे निश्चित रूप से उन्हें खरीदने के लिए पागल हो जाएंगे। पहले अथर्व ने अपने निजी इस्तिमाल के लिए सभी उन्नत विटस्टोन रखे थे। बाद में उन्होंने उन्मे से कुछ को अपने साथियों को दे दिया और अपने लिए 800 या उससे अधिक के साथ छोड़ दिया। इस राशी के साथ स्टार स्ट्रीक ट्रेडिंग फर्म को अपेक्शाकरित लंबे समय तक चलने में सक्षम होना चाहिए। हाला कि अथर्व की योजना यहीं तक सीमित नहीं थी। अब जब उनके पास इतना बड़ा बाजार उपलब्ध था तो उन्हें इसका पूरा उपयोग करना चाहिए क्योंकि भविश्य में उनके पास ऐसा मौका नहीं होगा। इसलिए अथर्व ने इस योजना के बारे में सोचा। उन्होंने भविश्य में अपनी खुद की दुकान स्थापित करने में मदद करने के लिए स्टारस्ट्रेक ट्रेडिंग फर्म को पूरी तरह से हैरफेर करने का इरादा किया। बाद में अथर्व ने अन्ना पर अनुवर्ती कार्य छोड़ दिया जबकि उन्होंने स्टारस्ट्रेक ट्रेडिंग फर्म को अकेले छोड़ दिया। वाइट रिवर सिटी में एक होटल के अंदर गौड्स डोमेन के विकास के साथ साथ खिलाडियों ने आराम के महत्व को समझा। अगर वे राक्षसों को बिना आराम किये पीशते तो न केवल उनकी सहनशक्ती कम हो जाती बलकि उनकी एकागरता भी गिर जाती। इसलिए एक दिन की लडाई के बाद खिलाडी अब होटल में आराम करेंगे, ड्रिंक करेंगे और एक दूसरे के साथ बातचीत करेंगे। खिलाडियों ने पाया कि रेस्तरा, ओटल और बार जैसी जगहों ने उन्हें सहनशक्ती और एकागरता को और अधिक तेजी से पुनरप्राप्त करने की अनुमती दी। दो-तीन घंटे आराम करने के बाद वे तरो ताजा और उर्जा से भरे हुए महसूस करेंगे। तुमने सुना, ऐसा लगता है कि स्टार्स्ट्रीक ट्रेडिंग फर्म का नवीनी करन किया जा रहा है। मैंने सुना है कि वे विक्री के लिए नए उत्पात जारी करने जा रहे हैं। इस बारे में कौन नहीं जानता। कुछ पूच्टाच करने के बाद मुझे पता चला कि स्टार्स्ट्रीक ट्रेडिंग फर्म ने भी कई टोन पोशन मेकर्स और फोर्जर्स की भरती की है। ट्रेडिंग फर्म अभी लाइफस्टायल ट्लेयर्स को भी हायर कर रही है। हालांकि किसी भी खिलाडी ने अभी तक किसी पद के लिए आबेदन करने की हिम्मत नहीं की है, यह सोचकर कि यह एक विश्वसनिय नौकरी नहीं होगी. मुझे आश्चर्य है कि वे किस प्रकार की नई वस्तुए बेचने जा रहे हैं? सामान्य उप्योग की वस्तुओं के अलावा, एनपीसी के स्वामित्व वाली दुकान और क्या बेच सकती है? वे संभवता कांसे उपकरण या दुरलब औश्धी प्रदान नहीं कर सकते हैं, है न? यह सही लगता है. जब होटल में खिलाडी बातचीत कर रहे थे, तभी एक पुरुष खिलाडी ने हामफते हुए सैलून के दरवाजे को धक्का देकर खोल दिया. बड़ी खबर, स्टार स्ट्रीक ट्रेडिंग फर्म ने अपना नवीनी करण पूरा कर लिया है और आधिकारिक तौर पर व्यवसाय के लिए खुल गया है. हामफते हुए रेंजर ने जोर से अपने साथियों से कहा, क्यों हंगामा कर रहे हो? क्या वे सिर्फ अपना व्यवसाय फिर से नहीं खोल रहे हैं? अभी हमारे पास बुनियादी औश्धियों या सामान्य उपकर्णों की कमी नहीं है, इसलिए हमें अपने स्टॉक को फिर से भरने की आवश्चक्ता नहीं है. पार्टी के नेता के रूप में, शीड योध्धा ने अपने इस शर्मनाक साथी को देखते ही अपनी आखें घुमाली. रेंजर के भद्दे रूप के लिए अन्य लोग उनका मजाक उड़ाएंगे. वास्तव में, जैसा की शीड वारियर ने आशंका जताई थी, होटल के अन्य खिलाडियों ने उनके चेहरों पर हलकी मुस्कान के साथ हलकी फुलकी निगाहें भेजी. लीडर, मेरी बात सुनू. उस रेंजर ने उच्साह से कहा, मैंने दुकान के अंदर वेटस्टोन देखे. इंटर्मेडियेट रिकावरी पोर्षन और इंटर्मेडियेट मैना रिजनेरेशन पोर्षन भी हैं. इसके अलावा, बेसिक पोर्षन कहीं और से सस्ते हैं. क्या कहा आपने? वेटस्टोन है, दशीड वारियर जम गया, दंग रह गया. पूरा होटल सन्नाटा पसर गया. चलिए चलते हैं. हमें वहां तुरंत ले चलो. हमें अभी उन सभी को खरीदना है, शीड वारियर अचानक खड़ा हो गया, चार्ज कास्ट करता हुआ और रेंजर की तरफ आ गया. रेंजर की बाह पकड़कर, वह तुरंत स्टारस्ट्रेक ट्रेडिंग फर्म की ओर भागते हुए होटल से बाहर निकल गया. होटल के अंदर मौजूद अन्य खिलाडी इस द्रिश को देखकर अवाक रह गये. सामना किया, क्योंकि उनके हथियारों का स्थायत्व बहुत तेज दर से कम हो गया. परिणामस्वरूप वेटस्टोंस की लोग प्रियता में विस्फोट हो गया था. प्लब धापूर्ती मान को पूरा करने से बहुत दूर थी. जब तक हर कोई स्टारस्ट्रीक ट्रेडिंग फर्म में पहुँचा, तब तक लोगों की भीर दुकान के दर्वाजों को मिटा चुकी थी. वेटस्टोंस के अलावा, उपस्थित खिलाडियों ने पागल लोगों की तरहें इंटर्मेडियेट रिकावरी और मैना रिजनेशन पोटेंशियल खरीदने के लिए भी संधर्ष किया. इस बीच, यह सूचना विभिन संगों के कानों में टेजी से फैल गई थी. गेल्ड लीडर, मैंने पहले ही अपने सभी सदस्यों से एक बड़ी राशी एकत्र कर ली है, और हम हार्ट स्टोंस के तीस धेर खरीदने में काम्याब रही हैं. यह राशी हमारे लंबे समय तक चलने के लिए परियाप्त होनी चाहिए, स्टैबिंग हार्ट ने सिस्टम कम्यूनिकेटर के माध्यम से बात की. अच्छा, जिस क्षण पैसा बनाने वाली टीम सोने के सिकों के नवीनतम बैच को भेजती है, तुरंथ हमारे सदस्यों से उधार लिए गए सभी पैसे वापस कर दें, क्रुएल स्वार्ड ने उच्साह से कहा. हत्यारे के गठ बंधन के अलावा, अन्य संगों ने भी जमकर धन इकठा किया. स्नो, उस स्टारस्ट्रेक्ट ट्रेडिंग फर्म में क्या हो रहा है? वे अचानक इन वस्तूओं को बेचना क्यों शुरू करेंगे? जाओ येरू ने अपनी वर्धमान भौहों को सिकोड लिया, जब उसने नवीन्तम समाचारों को देखा जो उसे अभी अभी प्राप्थ हुए थे. उसने फिर बेपसी से कहा, हमने हार्ड स्टोंस के अपने पिछले स्टॉक को खरीदने के लिए पहले ही बहुत पैसा खर्च कर दिया है. हमारे पास अभी और खरीदने के लिए पैसे नहीं है. मैंने सुना है कि स्टारश्ट्रीक ट्रेडिंग फर्म अभी सीमित संसकरन एडवास्ट वेटरस्टोंस भी बेच रही है. अफवाह यह है कि उननत वेटरस्टों का प्रभाव सामान्य वेटरस्टोंस से कम से कम दोगुना है. इसके अलावा यह 3% डैमेज बफ भी प्रदान करता है. हालांकि यह थोड़ा अधिक महंगा है. इसकी कीमत साथ चांदी के सिक्के प्रतीन नग है. हमारे लिए उनके साथ कालकोठवी मालिकों पर छापा मारना बहुत आसान होगा. जेंटल स्नो ने अपना सिरहिलाया. उसके सुन्दर चहरे पर एक असाय अभिव्यक्ती दिखाई दे रही थी. जैसे उसने कहा सामान्य परिस्थितियों में NPC इन वस्तूओं को कभी नहीं बेचेंगे. हालांकि कुछ अजीब चर रहा है. एक खिलाडी ने स्टार्स्ट्रीक ट्रेडिंग फर्म के साथ संबंध बनाया है. मैं बस सोच रहा हूँ कि ऐसी उपलब्धी कौन हासिल कर सकता है. साथ ही, इतने सारे वेटस्टोन और इंटर्मेडियेट और आउशधी की आपूर्ती करने के लिए किसके पास परियाप्त घन होगा. यहाँ अविश्वसनिय है. इस मामले की जाच के लिए तुरंट किसी को भेजें. हाल ही में, उसने 20 सोने के सिक्के जुटाने में काम्याबी हासिल की थी, और उस पैसे से हार्ट स्टोन्स खरी दे थे. फिर भी, स्टार्स्ट्रीक ट्रेडिंग फर्म ने अब वेट स्टोन्स को बेच दिया. इस धटना से पहले उसे कोई सूचना नहीं मिली थी, जिससे उसे विपत्ती का सामना करना पड़ा. वर्तमान में, हथियार स्थायत्व के मुद्दे ने उनके कालकोठरी पर छापा मारने की प्रक्ती में बाधा उत्पन्न की थी. जब तक उनके गिल्ड के जालसाज उन कठोर पत्थरों को वेट स्टोन में बदलने में काम्याब होंगे, तब तक सब कुछ बहुत देर हो चुकी होगी. अन्य गिल्डों ने उन्हें पार कर लिया होगा. उन्हें इसी क्षण वेट स्टोन प्राप्त करने की आवश्चक्ता थी विशेश रूप से उन्नत वेट स्टोन. इस बीच, फोर्जिंग असोसियेशन में एक इंटर्मेडियेट फोर्जिंग रूम के अंदर अथर्व ने वर्तमान में उन्नत वेट स्टोन तयार किये. उन्होंने अपनी फोर्जिंग दक्षता बढ़ाने और पैसा कमाने के लिए ऐसा किया. वर्तमान बाजार पहले जैसा नहीं रहा. स्टारस्ट्रिक ट्रेडिंग फर्म के साथ वह अब अपने द्वारा बनाए गए एडवास्ट वेट स्टोन को आच शहरों में बेच सकता है. हाला कि उननत वेट स्टोन कुछ महंगे थे, फिर भी आठ शहरों के खिलाडी उन्हें खरी देंगे. यहां तक कि अगर अथर्व 24 घंटे उननत वेट स्टोन बनाता है, तब भी वहाँ आठ शहरों की मान को पूरा नहीं करेगा. वर्तमान में, सोने के सिक्के स्टार स्ट्रीक ट्रेडिंग फर्म के खातों में हर बीत्ते पल के साथ डाले जाते हैं. अथर्व ने मनी सिस्टम नोटिफिकेशन खोलने की हिम्मत भी नहीं की. स्टार्स्ट्रीक ट्रेडिंग फर्म को फिर से खुले हुए केवल एक छोटा घंटा बीच चुका था फिर भी इसने पहले ही 300 से अधिक सोने के सिक्के अरजित कर लिये थे हाला कि यह केवल शुरुवात थी चीजें बाद में और रोमांचक हो जाएंगी पैसे कमाने के अलावा एडवास्ट वेट स्टोन्स बनाने में अधर्व का लक्षे खुद को एक अडवांस्ट फोर्जिंग अपरेंटिस में अपग्रेड करना था यदि वह एक उन्नत फोर्जिंग अपरेंटिस बन जाता है तो वह स्टोहेमर टाउन से प्राप्ट जादू की उन्नत पुस्तक सीख सकता है पहले उनके पास केवल वाइट रिवर सिटी ही उनके माल के लिए एक मात्र बाजार था हाला की अब उसके पास आठ बाजार थे उन्हें कोई उच्छ प्रसंसकरन शुल्प भी नहीं देना था इसलिए वह इस मौके को बरबाद नहीं कर सकते थे अथर्व का इरादा आठ शहरों के बीच एक प्रभावशाली प्रतिष्ठा और प्रतिष्ठा हासिल करना था हाला की इस परिणाम को प्राप्त करने के लिए अकेले उननत वेट स्टोन परियाप्त नहीं थे इसके अलावा, उननत वेटस्टोन्स उनकी प्रतिष्ठा में वृध्धी नहीं कर सका क्योंकि इन चीजों में उनकी व्यक्तिगत छाप नहीं थी केवल स्टारस्ट्रेक ट्रेडिंग फर्म ही इन उननत वेटस्टोन्स से प्रतिष्ठा प्राप्त करेगी सबसे महत्वपून बात यहा है कि उन्नत वेटस्टोन्स के लाभों का स्वाद चखने के बाद वे उच्सुक्ता से जाच करेंगे कि वे नुस्खा कैसे प्राप्त कर सकते हैं आखिरकार उन्नत वेटस्टोन के लिए नुस्खा अध्वितिय नहीं था, खिलाडी उन्हें कई टीम डंगन से प्राप्त कर सकते थे जब तक अथर्व ने अपनी दुकान खोली, तब तक उसके पास वह फाइदा नहीं था जो अभी उसके पास था इस प्रकार उन्हें एक उन्नत फोर्जिंग अपरेंटिस बनने और अडवांस्ट बुक आफ मैजिक सीखने की ज़रूरत थी, जिससे एक और केवल मन आर्मर किट का निर्मान हुआ एक बार जब उसने मैना आर्मर किट के साथ ब्लाक फ्लेम फोर्गर की प्रतिष्ठा को पूरी तरह से फैला दिया, जो केवल वह ही बना सकता था, तो कई खिलाडी उसे खोज लेंगे शांत और भाप से भरे फोर्जिंग रूम में एक गहरी नीली लौशांदार धंग से जलती है, क्योंकि यह अगले के बाद एक हार्ड स्टोन को परिश्प्रित करती है मूल रूप से उन्नत वेट स्टोन बनाने की सफलता दरकम थी, फिर भी जब अधर्व ने उन्हें बनाया, तो प्रक्रिया बहते पानी की तरहे चिकनी थी चाहे उत्पादन की गती हो या गुनवत्ता, दोनों ही समान रूप से अध्भुत थे, और इस द्रिश्य को देखकर कोई भी प्रशंसा किये बिना नहीं रह सकता था हालांकी दोहराय जाने वाला कार्य थोड़ा बोजिल था, जब अधर्व के विचार इस तथ्य पर भटक गए की प्रत्येक उन्नत विटस्टोन साथ चांदी के सिक्कों के लिए बेच सकता है, अन्थीन प्रेना उनमें प्रवाहित हुई अधर्व द्वारा इस रमसाध्यकार्य को शुरू किये तीन घंटे बीट जाने के बाद उन्होंने 189 विटस्टोन बनाए थे उसकी गती व्याभारिक रूप से सन्युक्त रूप से तीन या चार जालसाजों की दक्षता को टक्तर दे सकती थी इसके अलावा इसे देखे बिना अधर्व ने भी अपने पहले के खोए हुए स्तर को वापस पा लिया था स्तर 14 से स्तर 15 पर लौट रहा था उसकी वर्तमान गती सामान या राक्षसों को पीसने की तुलना में कहीं अधिक कुशल थी थोड़ा आराम करने का फैसला करने के बाद अधर्व ने अपनी वर्तमान फोर्जिन दक्षता की जाच की यह अभी पहले ही 1253 अंक पर था इंटर्मेडियेट फोर्जिन अपरेंटिस से उननत फोर्जिन अपरेंटिस में पदोनत होने के लिए उन्हें 3000 प्रवीन्ता अंकों की आवशकता थी जब तक वह दो या तीन दिनों तक कड़ी महंत करता रहा, तब तक वह एक उन्नत फोर्जिन अप्रेंटिस बन सकता था अगर अन्य खिलाडियों को अथर्व के प्रचार की गती के बारे में पता होता, तो वे मूर्ख हो सकते थे आखिरकार पूरे वाइट रिवर सिरी खेतर में अथर्व के अलावा एक भी इंटर्मेडियेट फोर्जिन अप्रेंटिस नहीं मिला अथर्व की फोर्जिन प्रोमोशन की गती राक्षसी रूप से तेस थी इस गती के आधार पर अगर मैं केवल फोर्जिन पर ध्यान केंडरित करता हूँ तो मैं दो दिनों में एकवा रोज के साथ अगले लेंदेन के लिए उननत फोर्जिन अप्रेंटिस बन सकता हूँ मैं एकवा रोज से एक और बड़ी रकम कमा सकता हूँ अथर्व ने उचसाहित होते हुए एक मोटा अनुमान लगाया एकवा रोज से मिलने पर उन्हें हर बार बहुत फाइदा हुआ यदि वह इस बार एक और बड़ी राशी बना पाता तो वह ज्यादातर अपनी वर्क्शॉप स्थापित करने के मामले से निपट लेता बाद में उन्हें केवल बड़ी संख्या में खिलाडियों को भरती करने के तरीके के बारे में सोचने की जरूरत थी जो भविश में गिल्ड की रीड की हड़ी के रूप में काम कर सकें। यदि वह हजारों सदस्यों के साथ एक गिल्ड की स्थापना करना चाहता था, तो उसे गिल्ड की रीड के रूप में सेवा करने के लिए कम से कम कई सौ खिलाडियों की आवर्शक्ता थी। नहीं तो वह इतने खिलाडियों को ठीक से मैनेज नहीं कर पाता। इसलिए अथर्व ने अपनी कार्यशाला स्थापित करने के लिए निरनायक रूप से कार्याले भवन खरीदा था। यह उसे भविश्य में एक नई कार्यशाला में जाने की परेशानी से बचाएगा, जिससे गिल्ड के विकास से संबंधित ऐसे मुद्दे सीमित हो जाएंगे। दी, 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 हाँ, कोमल हिम। जब अथर्व ने अपने कम्यूनिकेटर के लिए रिंगटोन सुनी, तो उन्होंने पाया की कॉलर जेंटल्स नो था। हाला कि वह ये अथर्व नहीं, बलकि ब्लाक फ्लेम की तलाश कर रही थी। ऐसा ही हुआ कि अथर्व के पास भी जेंटल्स नो देखने के कारण थे। जो एक लाइफस्टाइल खिलाडी को चाहिए होता है। मुझे आश्चर्य है कि मिस स्नो किस तरह का समझाता करना चाहती हैं, अथर्व ने उचसुकता से पूछा। मुझे पता है कि आप स्टारस्ट्रेक क्रेडिंग फर्म के मामले से संबंधित हैं, इसलिए मैं आपसे कुछ विटस्टोन खरीदना चाहता हूँ, विशेश रूप से एडवास्ट विटस्टोन। मैं क्रेडिट का भुगतान करूँगा और अभी आपके पास जितने हैं उतने खरीद लूँगा, जेंटल स्टोन ने कहा, तो आप विटस्टोन चाहते हैं, यह सरल होना चाहिए, हाला कि मुझे अभी क्रेडिट से कहीं अधिक सोने के सिक्कों की आवश्चता है, अगर मिस स्टोन के पास बहुत सारे हैं, तो मैं निश्चित रूप से आपको अपना पूरा स्टॉक बेच सकता हूँ, अथर्व ने जेंटल स्टोन के दावे का खंडन नहीं किया, आखिरकार यह अजीब नहीं था कि उसने स्टार स्ट्रेक ट्रेडिंग फर्म के साथ अपने संबं स्टोन का आसानी से पता लगा सकती थी, जब तक कि उसने उन वीडियो में से एक को देखा, मैं आपको क्रेडिट के माध्यम से बाजार मूले का तीन गुना भुगतान करूंगा, जेंटल स्टोन नहीं चाहता था कि दूसरे संग उनके पास आएं, इसलिए उन्हें कुछ अतरिक्ट क्रेडिट खर्च करने में कोई आपती नहीं थी, मिस स्टोक जारी रखने की कोई आवश्चक्ता नहीं है, आप और मैं दोनों जानते हैं कि अभी सोने के सिक्के कितने महत्वपूर्ण हैं, यदि आप में इस व्यापार को करने की इमानदारी नहीं है, तो आए ये हम इसे पूरी तरह से भूल जाएं, मैं इस सौदे के बारे में इमानदार हूँ, हाला कि मैंने हाल ही में हार्ड स्टोन्स का एक बड़ा बैच खरीदा है, इसलिए मेरे पास इस समय कोई अतरिक्ट सोने के सिक्के नहीं हैं, बाजार मुल्य से लगभग पांच गुना क कैसे? कोमल हिम अभी असहाय महसूस कर रही थी, ब्लाक फ्लेन के पास निश्चित रूप से उसका समर्थन करने वाला एक शक्तिशाली समर्थन था, इसलिए हो सकता है कि वह क्रेडिट को सोने के सिक्कों जितना महत्व न दे, हाला कि उसके पास वास्तव में ऐसा कुछ भी नहीं था जिसका वह व्यापार करने के लिए उपियोग कर सके, उसके पास केवल क्रेडिट थे, चलो क्रेडिट के बारे में भूल जाते हैं, क्या अभी तुम्हारे पास बहुत सारे कठोर पत्थर नहीं हैं? अथर्व ने एक फीकी, कडवी मुस्कान दिखाई, यदि उस बीस दिनों के भीतर तीस हजार सोने के सिक्के अरजित करने की आवश्यक्ता नहीं होती, तो वह निश्चित रूप से बाजार मूले से पांच गुना अधिक के लिए सहमत होता, हाला कि अभी उसके लिए सोने के सिक्के कहीं अधिक महत्वपूर थे, इस मामले ने उनके अ कामान्य वेटरस्टोन के लिए यह एक से चार का अनुपात होगा, उननत वेटरस्टोन के लिए मुझे एक से नौ के अनुपात की आवश्यक्ता है, अथर्व ने शांती से कहा, जुर्माना, हाला कि मुझे केवल उननत वेटरस्टोन चाहिए, इसके अलावा मैं तुरंत व्यापार करना चाहता हूँ। मामले पर कुछ विचार करने के बाद, जेंटल स्नो ने महसूस किया कि यहां आदान प्रदान उचित लग रहा था। हालांकि जेंटल स्नो ने अंदर ही अंदर बहुत नफरत करने के लिए अथर्व को कोसा। यह स्टार मून किंगडम के मुख्य जालसाज की अपेक्षा के अनुरूप है। अगर उसने अपने गेड में जालसाजों को अभी वेटस्टोन बनाने की अनुमती दी, तो वे हर चार या पाँच हार्डस्टोन के साथ एक वेटस्टोन का उतपादन कर सकते थे। इस बीच अथर्व ने चार हार्डस्टोन के लिए एक वेटस्टोन का व्यापार करने का सही सुझाव दिया था। इस आदानप्रदान का परिणाम उस परिणाम से थोड़ा बहतर था, जो उसके गेड में उतपन न हो सकता था। इसलिए जेंटलस्टोन उननत वेटस्टोन के लिए हार्डस्टोन के अपने अधिकांश स्टॉक का व्यापार करने के लिए सहमत हो गई, शेश को फोर्जिंग प्रवीनता बढ़ाने के लिए उसके गेड में फोर्जर्स के लिए छोड़ दिया। तो ठीक है, एक बार जब आप स्टार्स्ट्रीक ट्रेडिंग फर्म में पहुँचें तो अन्ना नाम के एक NPC की तलाश करें। अनुपात वैसा ही था जैसा उसने पहले जेंटल स्नो में उलेख किया था। नतीज तन कई खिलाडी जिनके पास वेट स्टोन्स खरीदने के लिए पैसे नहीं थे, उन्होंने अपने हार्ट स्टोन्स का आदान प्रदान करना शुरू कर दिया। उन्हें चीरने के लिए अब उन्हें फोर्जिंग अप्रेंटिस की जरूरत नहीं थी। स्टारस्टेक ट्रेडिंग फर्म ना केवल अपनी सामगरी आपूर्ती के मुद्दे से निपट सकती थी, बलकि वह इस एक्स्चेंज से लाभ भी कमा सकती थी। इस द्रिश के कारण कई लाइफस्टाइल खिलाडियों को ट्रेडिंग फर्म में काम करने के लिए आवेदन करने के बारे में दोबारा विचार करना पड़ा। रूनिक गोल्ड किसी वस्तु की फोर्जिन सफलतादर को 10% तक बढ़ा सकता है। पुरस्कृत नहीं किया। उनके पास प्रवीन्ता अंग को पुरस्कृत करने का केवल 70% मौका था। इस बीच 2500 अंग तक पहुँचने के बाद एक प्रवीन्ता अंग प्राप्त करने का केवल 40% मौका था। की 2800 अंग पर वह मौका और 20% तक कम हो गया। फोर्जिन में दो दिन बिताने के बाद वह आखिरकार एक Advanced Forging Apprentice के रूप में पदोनती अर्जित करने में सफल रहे। Advanced Forging Apprentice बनने के बाद अधर्व ने तुरंत अपने बैग से Advanced Book of Magic को वापस ले लिया। बिना किसी हिचकी चाहट के इसे सीखने का फैसला किया। जबकि 64 मिलियन का भुगतान वह तीन महीने के भीतर करेगा। अथर्व ने White River City Guide Books को बेच कर 10 मिलियन से अधिक क्रेडिट भी अर्जित किये थे। उन्होंने अपनी कार्यशाला को पूरा करने के लिए विभिंद गेमिंग सुविधाओं और अन्यवस्तुओं को खरीदने के लिए लगभग 5 मिलियन का उप्योग किया। इस तरह जब विश्व विध्यालय की फैलोशिप पार्टी में भाग लेने का समया आया तो उसके पास समर्थन के लिए 5 मिलियन क्रेडिट और एक शांदार वर्क्शॉप होगी। वह अभी छाया से कमजोर नहीं था। वर्क्शॉप सुविधाओं और वातावर्ण की तुलना करते हुए अथर्व की वर्क्शॉप ने शैडो को पूरी तरह से नश्ट कर दिया। जबकि अथर्व पिछले दो दिनों से फोर्जिंग रूम में फंसा हुआ था, शहर में प्रवेश करने वाले कई खिलाडी उस द्रिशे को देखकर चकित थे। उन्होंने कभी नहीं सोचा था कि शहर में इस तरह की सुविधाई मिलेंगी। वेट स्टोन्स अब गिल्स द्वारा पूरी तरह से एक आधिकार वाली वस्तुए नहीं थी। उन्हें स्टार स्ट्रीक ट्रेडिंग फर्म में दुरलब इंटर्मेडियेट रिकावरी और मना पोशन्स के साथ खरीदा जा सकता है। वाइट रिवर सिटी में अन्य दुकानों की तुलना में स्टार स्ट्रीक ट्रेडिंग फर्म का स्टॉक कहीं अधिक संपूर्ण था। सबसे महत्वपून बात यह है कि स्टार स्ट्रीक ट्रेडिंग फर्म ही एक मात्रस्थान था जिसने उननत वेट स्टोन्स बेचे। नतीस्तन ट्रेडिंग फर्म के लिए व्यापार में उच्छाल आया। इस बीच वाइट रिवर्सिटी में एक बड़ी घटना भी हुई और यहां तक की अथर्व जो भगवान के डोमेन के बारे में बेहत जानकार थे हैरान रह गए। टेन गिल्ड्स ने अचानक समोह बना जिससे एक पूरी तरह से नया एकल गिल्ड बन गया। इस मामले ने पूरे वाइट रिवर्सिटी चेत्र में स्टब्ध कर दिया। दूसरे दर्जे और तीसरे दर्जे के गिल्डों में से कई इस खबर से खबराने लगे। उन सभी ने अपने सदस्यों को दिये जाने वा वाइट रिवर्सिटी जिसमें मूल रूप से वर्चस्व के लिए सैकडों गिल्ड एक दूसरे के साथ प्रतिसपरधा कर रहे थे। अचानक एक नए चरण में प्रवेश किया जहां केवल कुछ मुठी भर शक्तिया एक दूसरे के साथ संधर्ष करती थी। वास्तव में एक दरजन या इतने ही गैरशेनी बद्ध संध एक साथ आकर एक बड़े संध का निर्मान करते हैं, जो इन द्वितियदर और तृतियदर संधों को बहुत अधेक प्रभावित नहीं करेगा। इस विलय ने इन शक्तिशाली संधों को डराने का मुख्य कारण इसके मूल मे संध था, यह शीर्ष स्तरिये तीसरे दरजे के गिल्ड डार्क स्टार के अलावा कोई नहीं था। इसके अलावा डार्क स्टार के पास एक नया गिल्ड लीडर था। अकेला अत्याचारी अचानक डार्क स्टार का नया गिल्ड लीडर बन गया था, जबकि पिछले मूल रूप से डार्क स्टार के पास पहले से ही अकेला अत्याचारी था, जिसे रैंकिंग सूची में पहले स्थान पर रखा गया था वे कई हार्ड मॉड टीम डंगन का पहला क्लियर प्राप्त करने में भी काम्याब रहे पहले उन्होंने वाइट रिवर सिटी में वर्चस्व को लेकर हत्यारे के गठ बंधन के खिलाफ भी प्रतिस्परधा की थी हालांकि एक शक्तिशाली प्रिष्ठ भूमी की कमी के कारण वे थोड़े समय के भीतर और मजबूत नहीं हो सके अब जब अकेला अत्याचारी गिल्ड लीडर बन गया था तो न केवल डार्क स्टार ने बड़ी संख्या में गिल्डों को अपने कबजे में ले लिया था बलकि वे कुछ चिपे हुए विशेशग्यों की भरती करने में भी काम्याब रहे थे विलै के कुछ ही समय बाद डार्क स्टार ने दो हार्ड मौड तीम डंग्न का पहला क्लियर प्राप्त किया था और उन में से एक बीस मैन हार्ड मौड तीम डंग्न का पहला क्लियर भी था परिनामस्वरूप डार्क स्टार की ख्याती एक बार फिर बढ़ गई वे अब हत्यारे के गठ बंधन के नीचे नहीं थे, वे पहले ही हत्यारे के गठ बंधन को पार कर चुके होंगे वर्तमान में White River City में Dark Star का प्रभाव पहले दर्जे के गिल्ड के प्रतिदवंद्वी हो वे White River City के अत्याचारियों में से एक बन गए थे एक अन्यन नोट पर अग्यात कारणों से लोन अत्याचारी ने उन गैरश्रेनी बद्ध संगों को एकी कृत करने के बाद अथर्व के सिर पर एक इनाम रखा था इसके अलावा उसने जो इनाम रखा वह काफी उदार था जब तक कोई अथर्व को लेवल शूने तक मार सकता है वो तुरंत जिम्मेदार व्यक्ती को पांच मिलियन क्रेडिट और डार्क स्टार में एक बड़ी स्थिती के साथ पुरस्कृत करेगा इस बीच अथर्व को एक बार मारने वाले किसी भी खिलाडी को 200-00 क्रेडिट का इनाम मिल सकता है एक आभासी वास्तविक्ता के खेल में इतनी बड़ी इनामी राशी दिमाग को हिला देने वाली थी अभी वास्तविक दुनिया में प्रमुख निगम प्रसिद शीर्ष स्थरिय विशेशग्यों की भरती करते समय केवल 5 मिलियन क्रेडिट का वार्शिक वेतन दे रहे थे दूसरी और अथर्व पहले दरजे के गेड़ का एक महान चरित्र भी नहीं था आभासी वास्तविक्ता की दुनिया में किसी अज्यात खिलाडी पर इतना बड़ा इनाम पहली बार था भले ही उन्हें नहीं पता था कि लोन तानाशाह की अथर्व के साथ किस तरह की दुश्मनी थी कई खिलाडियों ने अथर्व के लिए अपनी सहानुभूती व्यक्त की थी इस बीच लोन अत्याचारी की अत्याचारी कारवायों ने कई स्वतंत्र खिलाडियों का ध्यान आकर्शित किया जिससे उन्हें खुद को और विक्सित करने के लिए डार्ग स्टार में शामिल होने के लिए मजबूर होना पड़ा हाला कि अथर्व के दृष्टि कोन से अकेला अत्याचारी बस एक पागल था उसने अकेला अत्याचारी से केवल एक फर्स्ट क्लियर दूर चीन लिया था क्या वास्टव में इतना क्षमाशील होने की आवशकता थी इसके अलावा अथर्व वास्टव में भ्रमित था कि कब डार्ग स्टार इतना अध्भुत अस्तित्व बन गया था वे वास्टव में इतने कम समय में 10 से अधिक गैरिटेर संगों को जोडने में सफर रहे थे आपको पता होना चाहिए कि प्रत्य एक गिल्ड में कम से कम 1 से 2,000 सदस्य होंगे एक बड़े गिल्ड के मामले में 5 से 6,000 सदस्य भी हो सकते हैं फिर भी डार्क स्टार ने वास्टव में खा लिया था और उन्हें एक ही बार में कमरे में छोड़ दिया था यहां तक की एसेसिंस एलायन्स के पास भी इतनी मजबूत प्रिष्ठ भूमी नहीं थी कि वह इस तरह के कारणामे को अंजाम दे सके हालांकि अभी डार्क स्टार बहुत शक्तिशाली था अथर्व ने अपने सिर्पर इनाम को मजाग से ज्यादा नहीं माना यदि अथर्व केवल एक सामान्य विशेशग्य होता तो वह डर से कामप सकता था क्योंकि वह वाइट रिवर सिटी में घुलना मिलना जारी नहीं रख सकता था हालांकि क्या अथर्व एक सामान्य विशेशग्य थे नहीं वह नहीं था ऐसी स्थिती में जहां हर किसी को खुद को भगवान के डोमेन से पूरी तरह से परिचित होना था अथर्व के पास पहले से ही एक विशेशग्य तलवारबाज के रूप में भगवान के डोमेन में खेलने का 10 साल का अनुभव था इस समय तक रैंकिंग सूची में पहले स्थान पर रहने वाला लोन टाइरेंट केवल 14 स्थर का था हालांकि जब अथर्व ने उननत वेटस्टोन का उत्पादन करने वाले एक इंटरमेडियेट फोर्जिंग रूम के अंदर सहयोग किया तो वह पहले ही स्थर 16 तक पहुँच गया था कस्प को लेकर अथर्व लोन टानाशाह से आगे निकल गया था इसके अलावा अपने वर्तमान स्थर और उपकरणों के साथ अथर्व ने अपने पिछले जीवन से एक पूर्न बिजली घर का सामना करने का साहस किया था तो वह संभवता डार्क स्टार से क्यों डरेगा इस बार हालांकी अथर्व रेड लीफ टाउन के भीतर मार्शिल यूनियन के साथ उसी रणनीती का उप्योग नहीं कर सका वाइट रिवर्सिटी में ऐसा कोई नहीं था जिसने डार्क स्टार जैसे अत्याचारी बाग को भढ़काने की हिम्मत की हो इसके अलावा डार्क स्टार के बहुत सारे सदस्य थे अथर्व दिवालिया हो जाएगा अगर वो इसके सभी सदस्यों पर इनाम रखे उलेख नहीं है चाहे वह सोने के सिक्के हो या क्रेडिट अथर्व को अभी दोनों की सक्त जरूरत थी इसलिए अथर्व ने डार्क स्टार को नजरंदाज करना चुना और इसके बजाए मन आर्मर किट का निर्माण करते हुए अपने मामलों पर ध्यान केंद्रित किया सामान्य आर्मर किट की तुलना में मन आर्मर किट कहीं अधिक शक्तिशाली थे पतिरिक्त रक्षा प्रदान करने के अलावा, सामान्य आर्मर किट ने एट्रिब्यूट्स को केवल एक छोटा सा बोनस प्रदान किया दूसरी और मन कवच किट ने एक महत्वपून बोनस प्रदान किया इसके अलावा माना कवच किट प्लेट और कपड़ा कवच दोनों पर सुसजित किया जा सकता है उन्हें बनाने के लिए आवशक सामगरी भी बहुत बुनियादी थी कोई महेंगी या दुलब सामगरी बिल्कुल जरूरी नहीं थी बेसिक मैना आर्मर किट आवशक सामगरी दस कॉपर अयस्ट, तीन कांस्य अयस्ट, एक बेसिक रिकावरी पोशन या एक बेसिक मैना रीजनरेशन पोशन घौतिक या जादूई बुनियादी कवच किट में तयार किया जा सकता है लैस करने के बाद चरित्र के लिए बाध्य बेसिक फिजिकल आर्मर किट, रक्षा प्लस असी, शक्ती प्लस तीन, धीरच प्लस चार, चपलता प्लस तीन, प्रतिवर्ण अधिक्तम बाध्यकारी सीमा तीन, केवल स्तर दस उपकरण या उससे उपर के लिए बाध्य किया जा सकता है बेसिक जादूई कवच किट, रक्षा प्लस तीस, इंटेलिजेंस प्लस तीन, धीरच प्लस चार, जीवन शक्ती प्लस तीन, प्रतिवर्ण अधिक्तम बाध्यकारी सीमा तीन, केवल स्तर दस उपकरण या उससे उपर के लिए बाध्य किया जा सकता है मध्यवर्ती माना कवच किट, आवर्शक सामगरी, 15 लौह अयस्क, 5 ललित लौह अयस्क, 1 इंटरमेडियेट रिकावरी पोशन या 1 इंटरमेडियेट मैना रिजेनेरेशन पोशन, धौतिक या जादूई इंटरमेडियेट आर्मर किट में तयार किया जा सकता है लैस करने के बाद, चरित्र के लिए बाध्य, मध्यवर्ती शारिरिक कवच किट, रक्षा प्लस 200, शक्ती प्लस 10, धीरच प्लस 12, चपलता प्लस 10, प्रती वर्ण अधिक्तम बाध्यकारी सीमा 3, केवल 25 स्तर या उससे उपर के उपकरण के लिए बाध्य किया जा सकता है लैस करने के बाद, चरित्र के लिए बाध्य, उन्नक शारिरिक कवच किट, रक्षा प्लस 400, शक्ती प्लस 30, धीरच प्लस 40, चपलता प्लस 30, प्रती वर्ण अधिक्तम बाध्यकारी सीमा 3, केवल स्तर 50 उपकरण या उससे उपर के लिए बाध्य किया जा सकता है उन्नक शारिक कवच किट, रक्षा प्लस 150, इंटेलिजन्स प्लस 30, धीरच प्लस 40, जीवन शक्ती प्लस 30, प्रती वर्ण अधिक्तम बाध्यकारी सीमा 3, केवल स्तर 50 उपकरण या उससे उपर के लिए बाध्य किया जा सकता है जब तक एक खिलाडी तीन मन आर्मर किट को अपने उपकरणों से बांधता है, तब तक उनके पास किंती उपकरण के एक अतरिक्ट टुक्डे के बराबर होगा चाहे एक सामान्य लडाई हो या काल कोठरी चापे, मन आर्मर किट एक खिलाडी को अत्यधिक सुधार प्रदान करेगा ऐसी मोहक वस्तु का विरोध कौन कर सकता है ट्रेड एरिया के मध्यमे स्थित एक सड़क पर एक व्यक्ती ने अपने आपको एक हुडवाले लबादे के नीचे छिपाते हुए जल्दबाजी में सड़क के किनारे स्थित स्टारश्ट्रिक ट्रेडिंग फर्म की उची इमारत में प्रवेश किया इसकी अत्यधिक लोगप्रियता के कारण बहुत सारे खिलाडी स्टारश्ट्रिक ट्रेडिंग फर्म में प्रवेश कर रहे थे और छोड रहे थे इसके अलाबा लबादा पहनने वाले खिलाडी ट्रेडिंग फर्म में आम थे इसलिए जल्दबाजी करने वाले ने अन्य खिलाडियों का ध्यान आकर्षित नहीं किया। हालांकि अगर कोई ध्यान से देखे, तो उन्हें उसकी पीठ पर बंधी दो अती सुंदर लंबी तलवारी मिलेंगी। दो तलवारों में से एक ने एक फी की चमक छोड़ी जो काली लौ जैसी थी, जबकि दूसरी ने प्रकाश की हरी धारा छोड़ी। कोई आसानी से बता सकता है कि ये दोनों तलवारें असाधारन वस्तुए थी। इसके अलावा इस आदमी के उपकरण की शैली ने सपष्ट रूप से संकेत दिया कि यह एक सेट उपकरण और उस पर एक उच्च गुनवत्ता वाला सेट उपकरण था। यह व्यक्ति कोई और नहीं बलकी अधर्व था जो वर्तमान में ब्लाक फ्लेम के वेश में था। इसे कुछ भी खरीदने की कोई जरूरत नहीं थी। फोर्जिंग की किताब और उनके पास मौझूद विभिन सहायक उपकरणों में फैक्टरिंग के बाद उनकी सफलता दर 66% तक बढ़ गई थी। हाला कि अभी भी असफलता की संभाव ना थी, प्रतेक कोशिश में उसे केवल 70 तामबे के सिक्के खर्च करने पड़ेंगे। अधर्व की मौझूदा दौलत के साथ उन्हें इतनी कम राशीक होने से भी खुजली महसूस नहीं होगी। स्टार स्ट्रिक ट्रेडिंग फर्म की तीसरी मंजिल पर पहुँचने के बाद अधर्व ने हॉलवे में लोगों की एक लंबी लाइन देखी। ये लोग फिलहाल एक कार्यालय के बाहर कतार में खड़े थे। इन में से अधिकान्ष लोगों में NPC शामिल थे जबकी अलपसंख्यक खिलाडी थे। अशिष्टता से लेडी एना के कोप से डरते थे। वे लंबे समय से लेडी एना से मिलने का बड़ी बेसबरी से इंतजार कर रहे थे। अगर लेडी अन्ना ने उन सभी को गुस्से में भगा दिया, तो यह एक त्रास्दी होगी। तुम लोग किसलिए कतार लगा रहे हो, अथर्व ने उच्सुकता से पूछा। अथर्व ने हॉलवे में कतार में लगे लोगों को लापरवाही से देखा। एक मोटे अनुमान से वहाँ 200 से अधिक लोग उपस्थित होने चाहिए, यह किसी भी तरह से छोटी संख्या नहीं थी। इसके अलावा, यह देखते हुए कि कैसे इन सभी लोगों ने प्रशनसा और सम्मान दोनों के साथ अन्ना को लेडी अन्ना या देवी अन्ना के रूप में संदर्भित किया। अथर्व आश्चर यच्कित हुए बिना नहीं रह सका। आप यह जाने बिना यहां आने की हिम्मत करते हैं, सभी ने तुरंत अथर्व पर अपनी आखे मूंद ली। उन्होंने अथर्व को ऐसे देखा जैसे वो नोभों, उनकी निगाहें तिरसकार से भरी थी। स्टार स्ट्रीक ट्रेडिंग फर्म वर्तमान में बड़ी संख्या में फोर्जर्स और पोशन में कर्स को काम पर रख रही हैं। अगर हम चुने जाते हैं और स्टार स्ट्रीक के लिए काम कर सकते हैं, तो हम अकेले ही एक निजी वर्ट्शॉप का आनंद लेंगे। इसके अलावा, ट्रेडिंग फर्म हमें सामगरी की अन्थीन आपूर्ती प्रदान करेगी। यदि हम अच्छा प्रदर्शन करते हैं, तो ट्रेडिंग फर्म हमें अपने स्वयं के निजी अनुसंधान कक्ष से भी पुरस्कृत करेगी और हमें अपने शोध को पूरा करने के लिए आवश्यक सभी सामगरी प्रदान करेगी। दूसरे शब्दों में, जब तक हम स्टार स्ट्रीक ट्रेडिंग फर्म के फोर्जर या पोशन मेकर बन सकते हैं, पैसा और शोहरत दोनों ही हमारे चयन के लिए उपलब्ध रहेंगे। इस बिंदु तक बोलते हुए, हर कोई मदद नहीं कर सकता था, लेकिन लगातार आहें भर रहा था। वे उन लोगों के प्रती। भी बढ़ा दी गई थी। ट्रेडिंग फर्म की प्रारंभिक भरती जितना आसान नहीं रह गया था। कितने लगातार उनमूलन पहले ही हो चुके हैं। मुझे लगता है कि यह सात्वा होना चाहिए। परीक्षन अधिक से अधिक चुनोती पूर्ण होता जा रहा है। पह निश्चित रूप से सक्त हैं। अधर्व ने एक कड़वी मुस्कान दिखाई। हाला कि इस तरह के सक्त चयन मांदंड होना कोई समस्या नहीं थी, फिर भी खिलाडी NPC से मौलिक रूप से अलग थे। विशेश रूप से डरपोक और अंतर्मुखी खिलाडियों के लिए के के पास स्टार्मोन किंगडम के दस महान मास्टर जालसाजों में से एक का खिताब था और अधर्व इस जीवन में उसे अपने गिल्ड में भरती करने का पूरा इरादा रखते थे। उसने यह नहीं सोचा था कि क्रीन कोको के हत्यारे के गठबंधन को छोड़ने के तुरंत बाद वह तुरंत स्टारश्ट्रीक में आएगी केवल एक बार फिर से खारिस कर दी जाएगी। सौभाग्य से अथर्व ने स्टारश्ट्रीक ट्रेडिंग फर्म की यात्रा की थी। नहीं तो वह भी इसी तरह क्रूर तलवार से पच्चतावे के आसु बहा रहा होता। हर स्टारश्ट्रीक ट्रेडिंग फर्म ने भी उसे रिजेक्ट कर दिया था। इन लगातार अस्फलताओं के बाद वह अब नहीं जानती थी कि उसे कहा जाना चाहिए। क्या मैं वास्टव में फोर्जिंग के लिए कट आउट नहीं हूँ। शायद मुझे अन्य खिलाडिय को देखा। फिलहाल उसका मूर बिलकुल भी नहीं था कि किसी अजनभी पर कोई ध्यान दे। क्या आप एक और परीक्षा लेने में रुची रखते हैं। अधर्व ने मुस्कराते हुए पूछा। प्रीन कोको की आखों में शौक चमक गया। तुरंत उसने अपना सिर कोई बिना नहीं रह सकी। हाँ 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 आपको क्या लगता है कि आप क्या है। स्टार अस्ट्रेक के अध्यक्ष, क्या आप किसी ऐसे व्यक्ती को जिसे पहले ही अस्विकार कर दिया गया हैë, दोबारा परीच्षा देने दे सकते हैं। जडि आप धों करना चाहते हैं। तो कम से कम समय और स्थान के बारे में सोचें। देखें कि आप अभी कहा हैं। बहुत कम से कम आपको अपना अभिनाय करने से पहले एक स्टारस्ट्रेक प्रतीक प्राप्त करना चाहिए। एक लंबे और सुन्दर मौलवी ने उपहास किया क्योंकि उसने अथर्व पर तिरसकारपूर्ण नजर डाली। हालांकि अथर्व इस लड़की के उकसावे पर नाराज नहीं हुए। इसके बजाए उन्होंने इस लंबी सुन्दर्ता पर अब्जर्विंग आईस का इस्तिमाल किया। उदास मुस्कान, स्तरदस, पुरोहित इस नाम को देखकर अथर्व हैरान रह गए। हालांकि क्रीन कोको के रूप में प्रसिध नहीं है। मिलान चोलिक स्माइल उससे पहले एक मौलवी की लंबी सुन्दरता स्टार मून किंगडम के भविष्य के मास्टर फोर्जर्स में से एक थी। अथर्व ने वास्तव में नहीं सोचा था कि स्टार स्ट्रेक ट्रेडिंग फर्म इतनी आकरशक हो सकती है कि भविष्य के दो मास्टर जालसाजों को लुभा सके। मेरा बुरा मैं अपना परिचय देना भूल गया। मैं हूँ। जैसे ही अथर्व अपना परिचय देने वाले थे। एना अचानक कार्याले से बाहर चली गई और उसने साक्षातकार करताओं के अगले बैच को बुलाया। हालांकि जिसक्षन उसकी नजर अथर्व पर पड़ी वो हडबड़ी में अथर्व के पास चली गई। अथर्व को देखते हुए बाकी सभी ने हास्यासपद मुस्कान दिखाई। वे पूरी तरह से उस शो का आनंग लेने का इरादा रखते थे जो खेलने वाला था। आपने अब तक खुद को बहुत अपमानित किया है। अथर्व ने वास्तव में स्टारश्ट्रीक ट्रेडिंग फर्म के कर्मचारी होने का ढोंग किया। अब जबकि वह इस कृत्य में फस गया है तो उसे निश्चित रूप से बाहर का रास्ता दिखाया जाएगा। महा महिम यहां अधीनस्थ इसके लिए अत्यंत खेट जनक है। मैंने नहीं सोचा था कि ये लोग आपको परिशान करेंगे। मैं उन्हें तुरंत दूर भेज दूँगा। एना ने क्रीम कोको और मेलानोलिक स्माई को घूरते हुए अथर्व से माफी मांगते हुए कहा। आह। अथर्व से बात करते सुना तो उनकी आखें लगभग बाहर निकल आई थी। उनके जबडे लगभग फर्श से टकरा गए। उन्होंने उन उफास्पूर्ण शब्दों को निकल लिया जो उन्होंने तयार किये थे क्योंकि उनके चेहरे असाधारन रूप से पीला पड़ गए थे। इस द्रिशे से क्रीन कोको भी वैसे ही चौक गया था। हाला कि उसने इस खबर को अपेक शाकरित जल्दी स्विकार कर लिया। यह बहुत बढ़िया है। मेरे पास एक और मौका है। अथर्व को देखते ही क्रीन कोको की निराश अभिव्यक्ति तुरंत उच्साह में बदल गई। अथर्व के प्रती लेडी अन्ना के विनम्र रवये को देखकर यहां तक कि अथर्व को आपका महामहिम के रूप में संदर्भित करने के लिए क्रीन कोको को यकीन था कि अथर्व कोई साधारन चरित्र नहीं था। चूंकि इतना महान चरित्र उ उसने फिर अपनी निगाहे संदर अन्ना की ओर घुमाई। मेलान चोलिक स्माइल ने एना की मंत्र मुग्ध कर देने वाली चमकगार नीली आखों में श्रधा का पता लगाया जब उसने अथर्व को देखा। जाहिर है अन्ना अभिनय नहीं कर रहे थे। इसके अलावा ज इसमत इतनी भयानक क्यों है। इससे पहले मैं गिल्ड के उपरी सोपानों में से एक को अपमाने करने के बाद बाहर निकाल दिया गया था। अब इससे पहले कि मैं स्टारस्ट्रेक ट्रेडिंग फर्म में पैर रखूं मैंने इसके एक महान चरित्र को नाराज कर दिया उदास मुसकान के विचार अराजक थे और उसका दिल व्याकुल था। वह नहीं जानती थी कि इस जंजट से बाहर निकलने के लिए वह लेडी एना को कैसे समझाए। अथर्व ने अन्ना की उग्रचका चौंध और मिलान चोलिक स्माइल की चंचल अभिव्यक्ति पर ध्य तो वह मुस्कुराएं बिना नहीं रह सका। हालांकि जब मिलानोलिक स्माइल ने अथर्व की मुसकान को देखा, तो उसका नाजुक शरीर कामपने से खुद को रोक नहीं सका, उसके दिल में खौफ भर गया। ट्रेडिंग फर्म में नहीं रह सकता, मिलान चोलिक स्माइल को जख जोर दिया। अन्ना मेरी परवाह मत करो और अपना मूल्यांकन जारी रखो, अथर्व ने अन्ना को निवदेश दिया। फिर उन्होंने अपनी द्रिश्टी क्रीन कोको और मिलान चोलिक स्माइल पर स्थानांतरिक की धीरे से कहा, मैं आपके दोनों परीच्षन यह पास करने योग्य थी। कम से कम अन्ना उसे कोई परिशानी नहीं देंगे। क्या मेरे पास अभी भी मौका है। उदास मुस्कान ने कभी नहीं सोचा था कि अथर्व उसे एक और मौका देंगे। आखिरकार उसने अथर्व के खुशाल अफसर को खराब कर दिया था। तारकिक रूप से उसे इसके बजाए स्टार स्ट्रीक से उसका पीछा करना चाहिए था। जिसके बाद अथर्व क्रीम कोको और मेलांचोलिक स्माइल दोनों को इमारत की चौथी मन्जिल तक ले गए। वह कौन है? क्या वह बहुत आश्चर्यजनक नहीं है? उन्होंने व प्रिवर सिटी में अभी तक एक भी खिलाडी के स्वामित वाली दुकान नहीं थी। यहां तक की औरोबोरोस जो वर्तमान में सबसे प्रसिध गिल्ड है ने भी ऐसा कुछ नहीं किया था। फिर भी अथर्व ऐसा करने में सफर रहा था। इसके अलावा वह स्टार स्ट्र पुरुष खिलाडियों ने अथर्व को क्रीन कोको और मेलान चोलिक स्माइल दोनों का नेत्रित्व करते हुए देखा, तो उन्होंने अंदर ही अंदर उसे कोस्ते हुए उसे एक जानवर कहा, एक उसके लिए पर्याप्त नहीं था, वह व्याभारिक रूप से अपने अधिक अगरियों को देखकर मेलान चोलिक स्माइल के विचार थोड़े पिछड गए, उसने कभी नहीं सोचा था कि अथर्व वास्तव में उनकी परीक्षा लेंगे और उनके प्रती कोई भद्दे विचार नहीं रखेंगे, यह क्या है? क्या आपने अभी तक वेटस्टोन बनान था. तारकिक रूप से हर खिलाडी जो एक जालसाज बनने की ख्वाहिश रखता है, उसे रेसिपी सीखनी चाहिए, उन खिलाडियों का उलेख नहीं करना चाहिए, जो वाइट रिवर सिटी में प्रवेश करने में काम्याब रहे थे. आह, यह बात नहीं है. मुझे पता है मेलान चोलिक स्माइल की तुलना में अधिक शुध मन था. उसने मौलवियों की तरहे चीजों के बारे में ज्यादा नहीं सोचा था. हालांकि वो अभी भी अथर्व के सामने एक विटस्टोन बनाने के विचार से बेहत घबराई हुई थी. उसे गहरा डर लग रहा था कि अभ़ परीक्षा में फेल हो जाएगी. अधर्व ने उनमें से प्रत्येक को सामगरी के पाँच सेट दिये थे और उनकी आवश्यक्ता कम से कम दो सफल प्रयासों को प्राप्त करने की थी. हालांकि हत्यारे के गठ बंधन में अपने समय के दौरान क्रीन कोको सामगरी के 10 स तोन बनाना शुरू कर दिया. आप एक जालसाज भी हैं, क्रीन कोको और उदास मुसकान ने आश्चर ये से पूछा. आप मुझे कितना भूल गया? मैंने अभी तक अपना परिचय नहीं दिया है, जैसा कि अथर्व ने अपना नाम और स्तर दोनों छिपा रखा था, दूस नहीं किया होगा कि वे दिग्गस मास्टर ब्लाक फ्लेन से मिलेंगे. आखिरकार वह स्टार मून किंगडम में सबसे लोग प्रिये जीवन शैली वर्ग में बदलकर जालसाजों की स्थिती को उचा करने के लिए जिम्मेदार व्यक्ति था. इसके साथ ही उन्होंने विभि ब्लाक फ्लेन को या तो एक सुंदर युवक या एक अजीब बूढा होना चाहिए था. हाला कि ब्लाक फ्लेन किसी भी विवर्ण से मेल नहीं खाता. हाला कि ब्लाक फ्लेन उनकी कलपना से अलग दिख रही थी, लेकिन इससे उनकी बढ़ती उत्तेजना नहीं रुकी. यद कोको और उदास मुस्कान की उत्साहित और भूखी निगाहों को देखकर अथर्व के माथे से ठंडा पसीना टपकने लगा. उसने सूखी खासी और सक्ती से कहा, मैं इसे केवल एक बार प्रदर्शित करूंगा. यदि आप दो वेटस्टोन पूरे नहीं कर सकते हैं, तो आ अला कि अथर्व की हरकत ने उन्हें अवाक कर दिया. अथर्व की उत्पादन गती बहुत तेज थी. इसके अलावा उसकी हरकते बहते पानी की तरह सहच और स्वाभाविक थी, कोई भी आसानी से खुद को मंत्रमुग्ध कर लेगा. इससे पहले की वे प्रतिक्रिया दे प किया, तब भी उनके पास विटर्ष्टोन का उत्पादन करते समय 80% सफलता दर थी. हाला कि यदि वह एक बनाने में सफल भी हो जाता है, तो उसे कोई अतरिक्त प्रवीनता अंग प्राप्त नहीं होंगे. उसने केवल दो लड़कियों की क्षमता का परीक्षन करने के अधिक था, उसकी सक्त आवशकता के अलावा, क्रीम कोको और मेलान चोलिक स्माइल तुरंत गंभीर हो गए. अथर्व की फोर्जिन टकनीक स्पष्ट रूप से सैकडों और हजारों बार परिश्प्रित हुई थी. यह कुछ ऐसा नहीं था जिसकी तुलना उनके जैसे हालांकि उन्होंने कमोबेश अथर्व के प्रदर्शन के प्रमुख बिंदूओं पर ध्यान दिया था. इसके तुरंत बाद दोनों लड़कियों ने अपनी अलग फोर्जिन टेबल पर कदम रखा. जैसे कि उन्हें कुछ ज्यान प्राप्थ हुआ हो, उन्होंने फोर्जि का उलेख नहीं करना. हालांकि अथर्व इन अनुभवहीन जालसाजों से अलग था. गौड्स डोमेन खेलने के अपने दस वर्शों के दौरान उन्होंने बहुत सारे मास्टर फोर्जर्स का सामना किया था. अपने खाली समय में ये खिलाडी आमतोर पर फोर्जिन पर चर् ग्यान को जोडते हुए उसने स्वाभाविक रूप से शिल्प को काफी जल्दी सीख लिया था. हालांकि प्रतिभा के मामले में अथर्व वर्तमान में उनके सामने मौजूद लड़कियों की बराबरी करने से बहुत दूर था. आखिरकार दिन के अंत में अथर्व अभी भी लड़ाई और रुमाच के लिए अधिक अनुकूल खिलाडी था. केवल एक चीज जो वह कर सकता था, वह यह की उसने उन मास्टर्स को सुनने से प्राप्त ग्यान को फोर्जिन तक्निकों की अपनी समझ के साथ जोड़ा और उसे प्रदर्शित किया. हालांकि यह बहु विटस्टोन का उत्पादन करने में सक्षम होना चाहिए. यदि उनके पास पास करने योग्य तक्निके होती, तो यह असामान्य नहीं होता यदि वे तीन का उत्पादन भी कर सकते थे. हालांकि इस तर पर अधिकांश खिलाडी पांच प्रयासों में से केवल एक ही विटस विफलता दर में कम से कम 5% की वृध्धी करनी चाहिए. इसके कारण अधर्व ने उन दोनों को सामगरी के 5 सेटों में से 2 विटस्टोन का उत्पादन करने के लिए कहा. कुछ देर की खामोशी के बाद दोनों लड़कियों ने आखिरकार विटस्टोन बनाने का अपना पह दोनों विटस्टोन खराब गुनवत्ता के थे और इस्तिमाल किये जाने पर उनका कोई प्रभाव नहीं पड़ा. क्रीन कोको और मिलान चोलिक स्माइल दोनों ही इन परिनामों से निराश थे. उन्हें पता था कि उनके पास ज्यादा मौके नहीं बचे हैं. यदि वे दूसरे प्रयास से पहले चिंतन करने में अधिक समय बिताया. दस मिनट से अधिक समय तक विचार करने के बाद, अगली कारवाई दोनों लड़कियों ने अथर्व को चकित कर दिया. एक ही सांस के भीतर, दोनों ने सामगरी के सभी चार सेटों का उपियोग कर लिया था. इसके अलावा, उनकी उत्पादन गती पहले की तुलना में बहुत तेज थी. चारो विटस्टों बनाने के बाद, दोनों एक दूसरे को देख कर मुस्कुराएं. फिर उन्होंने अथर्व के मूल्यांकन का इंतजार करते हुए अपने भरे हुए विटस्टों को टेबल प यहाँ अनुबंध है. यदि कोई समस्या नहीं है, तो बस इस पर हस्ताक्षर कर दें. शितिस गठ बंधन, यह स्टार स्ट्रीक ट्रेडिंग फर्म नहीं है. जब उन्होंने अनुबंध पर एक नजर डाली तो क्रीम कोको और मिलांचोलिक स्माइल भ्रमित थे. आखिरकार यहाँ आने का उनका लक्षे धनी और शक्तिशाली स्टारस्ट्रेक ट्रेडिंग फर्म में शामिल होना था. हाला कि अनुबंध को पढ़ने के बाद उन्होंने पाया कि बताये गए लाब असामान्य रूप से अच्छे थे. यहाँ तक की क्रीन कोको जो हत्यारे के गठ बं दोने केवल 5% लाब और कम मासिक वेतन के साथ अपने जालसाजों को प्रदान किया. इन संगो द्वारा प्रदान की जाने वाली सामगरी भी बहुत सीमित थी. सामान्य परिस्थितियों में जालसाजों को बहतर तकनीक के साथ सर्वोत्तम सामगरी दी जाएगी, शेश जाल जाएगा. मैं यहां नहीं बता सकता कि होराइजन एलायंस का स्टारस्ट्रिक ट्रेडिंग फर्म के साथ किस तरह का संबंध है. हाला कि मैं आपको एक बात बता सकता हूँ, दहोराइजन एलायंस एक लाइफस्टाइल गिल्ड है. यहां आपके सामाने साहसिक और गडम के हर शहर में अपने उत्पाद बेचेंगे. इसके अलावा, आप लोगों को सामगरी के बारे में चिंता करने की ज़ुरत नहीं होगी. जब तक आप परियाप्त गुनवत्ता की वस्तुओं का उत्पादन कर सकते हैं, तब तक आपको वस्तुओं को बेचने में अस्फल होने के बारे में चिंता करने की आवश्यक्ता नहीं होगी. अथर्व ने शान्ती से मुस्कराते हुए कहा, बेशक्त, यदि आप नहीं चाहते हैं, तो आप इसके बजाए स्टारस्ट्रीक ट्रेडिंग फर्म में शामिल होना चुन सकते हैं. यह सब आप पर निर्भर है. क्रीन कोको और मेलान चोलिक स्माइल ने उनके विकल्पों पर ध्यान से विचार किया. वर्तमान में यदि वे खुद को और विक्सित करना चाहते हैं, तो स्टारस्ट्रेडिक ट्रेडिंग फर्म निर्विवाद रूप से बहतर विकल्प थी. इसके अलावा, उन्होंने होराइजन एलायन्स के बारे में कभी सुना भी नहीं था. लाइफस्टाइल खिलाडियों द्वारा चलाए जा रहे गिल्ड का तो कहना ही क्या. मैं क्षितिज गठ बंधन में शामिल होने को तैयार हूँ, हालांकि क्रीन कोको ने बिना किसी हिचकी चाहट के अनुबंध पर हस्ताक्षर किये. मेलान चोलिक स्माइल ने इस नजारे पर बस अपना सिरहला दिया, यह सोचकर की क्रीन कोको बहुत भोली थी. हालांकि हालांकि उसने ऐसा सोचा था, उसने इसी तरह से अथर्व से प्राप्ट अनुबंध पर अपने नाम पर हस्ताक्षर किये थे. उसने जिस कारण को चुना था, वह वर्तमान में उसके सामने का आदमी था. वह न केवल स्टार मून किंगडम के मुख्य जालसाज थे, बलकि स्टार स्टिक ट्रेडिंग फर्म के साथ भी उनके गहरे संबंध थे. कोई यह भी कह सकता है कि एडवास्ट वेटस्टोन के बिना स्टार स्ट्रिक ट्रेडिंग फर्म अपनी वर्तमान लोक्त्रियता का आनंद नहीं ले पाएगी सबसे महत्वपून बात यह है कि यह क्षितिज एलायंस की भविश्य की क्षमता थी अच्छा, चुंकि आप दोनों ने अनुबंध पर हस्ताक्षर किये हैं, अब आप शितिज एलायंस के आधिकारिक सदस्य है इस खशन से आप दोनों किसी भी समय स्टार स्ट्रीक ट्रेडिंग फर्म में फोर्जिंग रूम का उप्योग कर सकते हैं यदि आपके पास सामगरी की कमी है, तो बस अन्ना को सूचित करें और वह उन्हें आपके लिए प्रदान करेगी आप दोनों को केवल एक सचे जालसाज के रूप में आगे बढ़ने पर ध्यान देने की जरूरत है, अथर्व ने मुस्कुराते हुए कहा दो संभावित मास्टर जालसाजों के शामिल होने के साथ, अथर्व ने क्षितिज एलायन्स के भविश्य के बारे में अधिक आशावादी महसूस किया अथर्व ने मेलान चोलिक स्माइल को होराइजन एलायन्स का अस्थाई प्रबंधक भी बनाया जब उसने होराइजन एलायन्स का प्रबंधन किया, तो उसे स्टार स्ट्रेक ट्रेडिंग फर्म की क्षमता वाले कुछ फोर्जर्स और पोशन मेकर्स को अवैद शिकार करने का काम भी सौपा गया था आखिरकार अथर्व केवल ट्रेडिंग फर्म के कार्यकारी अध्यक्ष थे स्टार स्ट्रीक ट्रेडिंग फर्म के फोर्जर्स और पोशन मेकर्स केवल स्टार स्ट्रीक के थे, शितिज एलायन्स के नहीं जब अथर्व ने Epic Quest का दूसरा चरण पूरा किया, तो उसका Star Street Trading Firm से कोई संबंध नहीं रहा वह अब Star Street Trading Firm के माध्यम से आइटम बेचने में सक्षम नहीं होगा दूसरे शब्दों में वह और Star Street Trading Firm एक दूसरे के बीच एक रेखा खीचेंगे इसलिए उन्हें स्वाभाविक रूप से अपने पक्ष में संभावित खिलाडियों की भरती करनी पड़ी इसके तुरंत बाद, अथर्व ने Star Street Trading Firm की दूसरी मन्जिल पर Basic Mana Armor Kit को बिक्री के लिए रखा उन्होंने प्रत्येक Basic Mana Armor Kit की कीमत 20 चांदी के सिकों पर रखी हालांकि यह कीमत लेवल 10 कांस्य उपकरन के बराबर हो सकती है, अथर्व ने कोई आपत्ती नहीं की आखिरकार उन्हें इस बात का कोई डर नहीं था कि यहां आइटम नहीं बिकेगा उन्हें केवल इस बात का डर था कि यह बहुत जल्दी बिक जाएगा, इस प्रकार उसने इतनी अधिक कीमत निर्धारित की थी अथर्व फिर अपने Forging Room में लॉट आये और Basic Mana Armor Kit बनाना शुरू कर दिया 600 Basic Mana Armor Kit बाल्टी में बस एक बूंद थी मांग को पूरा करने के लिए उसे अभी भी बहुत अधिक उत्पादन करने की आवर्शक्ता थी उल्लेख नहीं करने के लिए अथर्व के पास अभी भी 30,000 सोने के सिकों के रूप में एक पहार था जो उस पर भारी था अथर्व को उन्नत वेटस्टोन बेचने से इतना पैसा बनाते हुए देखने के बाद बहुत सारे गिल्ड लाल्ची होने लगे थे वे सभी अपने लिए नुस्खा प्राप्त करने की योजना के बारे में सोचने लगे इसलिए पिछले कुछ दिनों के दौरान कई गिल्डों ने उन्नत वेटस्टोन की उत्पत्ती की जाँच शुरू कर दी थी अथर्व मदद नहीं कर सकता था लेकिन स्विकार करता था कि एक गिल्ड वास्तव में एक व्यक्ती की तुलना में कहीं अधिक शक्तिशाली था थोड़े समय के भीतर इन संगों ने उन्नत वेटस्टोन की उत्पत्ती की खोज की थी वे इसकी रेसिपी हासिल करने में भी काम्याब रहे थे चांदनी जंगल खजाने ने इस जगह को भर दिया प्रेजर चेस्ट और फील्ड बॉस के बहुत सारे होने के अलाबा यहां जेमस्टोन्स के लिए ड्रॉप रेट अन्य नक्षों की तुलना में बहुत अधिक था वाइट रिवर सिटी के विभिन बड़े गिल्ड लंबे समय से मूनलाइट फॉरिस्ट को कैश मशीन के रूप में मानते थे दूसरी और स्वतंत्र खिलाडियों के पास इन भरपूर संसाधनों का कोई हिस्सा नहीं था गिल्ड लीडर हमारे गिल्ड में इंटर्मेडियेट फोर्जिन अप्रेंटिस ने उननत वेटस्टोन का सफलता पूर्वक उतपादन किया है एक रेंजर ने बताया कि इंटर्मेडियेट अप्रेंटिस पोर्जिन में कर्स इंटर्मेडियेट रिकावरी पोर्जिन और इंटर्मेडियेट मैना रिजनरेशन पोर्जिन का उतपादन करने में भी काम्याब रहे है बहुत अच्छा ऐसा ही हुआ कि वाइट रिवर सिटी का बाजार आज रात आयोजित होगा हम इस अफसर का उप्योग दार्क स्टार की ताकत दिखाने के लिए कर सकते हैं अकेला अत्याचारी संतोष जनक धन से मुस्कुराया धन के सागर में स्टारस्ट्रेक ट्रेडिंग फर्म को रेक करते हुए देखने के बाद से वह लंबे समय से अधीर हो गया था अब जब उनका गिल्ड उननत वेटस्टोन और इंटरमेडियेट और शधी का उत्पादन और विक्री कर सकता है तो वह वाइट रिवर सिटी का सच्चा अत्याचारी बनने के करीब एक कदम था स्टारस्ट्रीक ट्रेडिंग फर्म दूसरी मनजिल पर प्रीमियम सामान काउंटर पर उननत वेटस्टोन्स की बरती लोग प्रियता और तत्य यहाँ है कि प्रतेक दिन बिक्री के लिए केवल एक सीमित राशी उपलब्ध थी कई गिल्ड और खिलाडियों को आम तोर पर कतार में और काउंटर पर इंतजार करते देखा जा सकता था हाला कि आज ट्रेडिंग फर्म की दूसरी मंजिल पर कम लोग मौजूद थे प्रीमियम गूर्स काउंटर पर कोई भी लाइन में नहीं लगा उपस्थित लोग केवल स्वतंप्र खिलाडी थे केवल विंडो शॉपिंग और एक भी गिल्ड खिलाडी विशाल हॉल में नहीं भटके उपस्थित किसी ने भी उननत वेटस्टोन की उपलब्धता के बारे में नहीं पूछा और ऐसी स्थिती ने एना ट्रेडिंग फर्म के प्रबंधक को चिंतित कर दिया था उन्होंने तत्काल ग्राहकों की इस अचानक कमी के कारण की जाट शुरू की उसने फिर अपने निशकर्शों को अथर्व के पास भेज दिया उसे यह तै करने दिया कि इसके साथ क्या करना है हाला कि मैं लंबे समय से इसकी उम्मीद कर रहा था उन्होंने निश्चित रूप से जल्दी कारवाई की क्या डार्क स्टार हमारे साथ प्राइस बोर शुरू करने की कोशिश कर रहा है अन्ना द्वारा भीजे गए संदेश को पढ़ने के बाद अथर्व ने एक शांत मुस्कान प्रकट की स्टार स्ट्रीक ट्रेडिंग फर्म का व्यवसाय अचानक थंडा हो जाने का मुख्यकारण डार्क स्टार था डार्क स्टार ने उन्नत वेटर स्टोन और इंटर्मेडियेट पोशन बनाने में सक्षम फोर्जर्स और पोशन मेकर्स का पोशन करने में काम्याबी हासिल की थी इसके अलावा उन्होंने व्यापक रूप से इस तथे का धिंधोरा पीटा था कि उन्होंने अपने उत्पादों को बहुत कम कीमत पर पेश किया मूल रूप से स्टार स्ट्रेक ट्रेडिंग फर्म में एक गोल्ड 40 सिल्वर के लिए उन्नत विटस्टोन का धेर बेचा गया हाला कि डार्क स्टार ने उन्हें प्रती स्टैक केवल एक गोल्ड के हिसाब से बेचा जहां तक मध्यम औश्धी की बात है दोनों प्रकार के एक चांदी के सिक्के सस्ते दाम पर बेचे गए हाला की कीमतें बहुत कम हो गई थी उन्नत वेटस्टोन और मध्यवर्ती औश्धी मूल रूप से ऐसे उत्पाद थे जो अत्यधिक बढ़ी हुई कीमतों पर बेचे गए थे यहां तक कि अगर कोई अपना विक्रे मूल्य कम कर देता है तब भी वे वस्तूओं की आधार लागत से कई गुना अधिक अर्जित करेंगे इसलिए ग्राहकों को लुभाने के लिए डार्क स्टार स्वाभाविक रूप से कीमतों में कमी की पहल करेगा इन वस्तूओं को खरीदने के इच्छुख खिलाडियों के लिए वे इन वस्तूओं को सबसे कम कीमत पर खरीदेंगे यह मानव स्वभाव का प्राकृतिक नियम था कोई भी इतना मूर्ख नहीं होगा कि समान गुनवत्ता वाली वस्तू को अधेक कीमत पर खरीद ले हालांकि कीमतों में कमी केवल डार्क स्टार की रणनीती की शुरुवात थी मामले को बतर बनाने के लिए डार्क स्टार ने विनिमय तंत्र में एक निनायक परिवर्तन भी किया था हालांकि सामान्य वेटर स्टोंस के लिए इस्तिमाल की जाने वाली विनिमय दर स्टार स्ट्रेक ट्रेडिंग फर्म के समान थी उन्होंने 9 Witter Stones to Hard Stones अनुपात को 1-9 के अनुपात से घटा कर 1-7 के अनुपात में कर दिया था यहां अनुपात Intermediate Forging Apprentice की उत्पादन आवशक्ताओं से थोड़ा अधिक था Star Strik Trading Firm की तुलना में Dark Star की विनिमयदरे कहीं अधिक आकरशक थी नतीस्तन कई खिलाडियों ने अपने हार्ड स्टोन्स का व्यापार करने के लिए डार्क स्टार की ओरुख किया अब जब StarStrike Trading Firm ने हार्ड स्टोन्स के लिए अपनी आय का मुख्य स्रोत खो दिया था भले ही वे हार्ट स्टोन्स पर भरोसा करते थे, जो अथर्व ने पहले जमा किये थे, वे जल्द या बाद में समाथ हो जाएंगे. आवश्चक बुनियादी सामगरियों के बिना, वे कैसे कुछ भी उत्पादन करने वाले थे. इसके अलावा, डार्क स्टार के पास भी एक फाइदा था जो अथर्व के पास नहीं था, उनके पास उननत विटस्टोन का उत्पादन करने वाले अधिक लोग थे. जैसे जैसे अधिक समय बीटता गया, डार्क स्टार छापे मारने वाले डंगन से अधिक उन्नत वेटस्टोन व्यंजनों को प्राप्त करेगा वे अपने गिल्ड में उन्नत वेटस्टोन बनाने में सक्षम लोगों की संख्या में अंथीन वृध्धी कर सकते थे इस बीच स्टार स्ट्रीक ट्रेडिंग फर्म के पास केवल अधर्व था हालांकि अधर्व के पास वर्तमान में व्यंजनों के लिए निचले स्टर के काल कोठरी पर छापा मारने के लिए न तो जन्शक्ती थी और नहीं समय बर्बाद करने का यदि यह स्थिती बनी रहती है तो डार्क स्टार अंता स्टार स्ट्रीक ट्रेडिंग फर्म को पीछे छोड़ देगा इसके तुरंत बाद अधर्व ने अन्ना को अपना फैसला सुनाया चुंकि डार्क स्टार मुल्य युद्ध शुरू करना चाहता था इसलिए वह खुशी-खुशी इसमें शामिल होगा इसलिए उन्होंने डार्क स्टार के बराबर कीमतों और विनिमाईदरों को समायोजित किया हाला कि यह परिवर्तन केवल वाइट रिवर्सिटी में प्रभावी होगा अन्य साथ शहरों में कीमतें और विनिमाईदरें समान रहेंगी साथ ही अथर्व ने बेसिक माना आर्मर किट को प्रकट करने का मौका भी लिया अन्ना अपने काम में बहुत कुशल थी अथर्व द्वारा उसे कार्य सौंपे जाने के कुछ समय बाद उसने उन सभी को पूरा कर लिया था इसके अलावा उसने विशेश रूप से बेसिक माना आर्मर किट बेचने के लिए दूसरी मंजिल पर एक अतिरिक्ट काउंटर भी जोड़ा था आने वाले खिलाडियों ने जल्दी से नए जोड की खोज की यहाँ नया काउंटर है यहाँ बेसिक माना आर्मर किट क्या है? क्या हम एक बार देख लेने के बाद नहीं जान पाएंगे? मूल रूप से दूसरी मंजिल पर मौजूद विशिष्ट पार्टियों में से एक केबल भविश्य में उप्योग के लिए कुछ सामान्य वेटरस्टोन खरीदने के इरादे से स्टारस्ट्रेक्ट ट्रेडिंग फर्म में आया था हालांकि जब उन्होंने नए काउंटर और एक नए उत्पाद की उपस्थती पर ध्यान दिया तो उनमें उत्सुक्ता बढ़ गई और उन्होंने जाच करने का फैसला किया बकवास यह पागल है क्या यह वस्तुचांदी की बनी है? वे वास्तव में तूटे हुए कवच किट के लिए 20 चांदी के सिक्के चार्ज कर रहे है मैं उस तरह के पैसे से लेवल 10 कांसे उपकरण का एक टुकड़ा प्राप्त कर सकता हूँ वे इस चीज की बिक्री को एक दिन में 50-50 तक सीमित कर रहे है यह बहुत महंदा है भले ही हम एक कुलीन पार्टी है एक काल कोठरी चापे से हमारी फसल सबसे अच्छी मात्रा में 2-3 कांसे उपकरण के बराबर होगी इसके अलावा न केवल हम अनुभव खोने का जोखिम उठाते हैं बलकि हमें चापे के बाद औश्धी और मरम्मत पर पैसा खर्च करने की भी आवश्चता होती है एक आर्मर किट पहले से ही एक ही दिन में हमारी पार्टी की कुल फसल के बराबर है एक मिनट रुकिए इस आर्मर किट की विशेश्टाएं इतनी अधिक क्यों है हम प्रती चरित्र पर कुल तीन टुकडे बांध सकते हैं तीन टुकडो की कुल विशेश्टा इस तर दस के रहस्य में आईरन रैंक वाले ब्रेस्ट प्लेट से भी अधिक है नजर प्रतेक आर्मर किट को एक काली लौ से चेहनित किया जाता है मुझे यह मक बताओ कि यह ब्लाक फ्लेम फोरगर द्वारा बनाई गई कोई चीज है मूल रूप से टीम के सदस्यों ने स्टारस्ट्रेक ट्रेडिंग फर्म को उन्हें चीरने की कोशिश करने के लिए शाप दिया था हाला कि जिसक्षण उन्होंने माना आर्मर किट और ब्लाक फ्लेम मार्क की विशेश्टाओ पर ध्यान दिया वे अनैच्षिक रूप से थर्थर काप उठे ब्लाक फ्लेम कौन था? वह ऐसा व्यक्ति था जिसे स्टार्मोन किंगडम का हर दिगज खिलाडी जानता था हाला कि इस बिंदु पर ग्लिमर चेस्ट प्लेट पुराना था यह एक निर्विवाद तथ्य था कि आइटम में एक बार पूरे स्टार्मोन किंगडम में खलबली मचा दी थी इसके अलावा इसकी वीरतापून उपस्थिती के कारण कई खिलाडी अभी भी अपने ग्लिमर चेस्ट प्लेट्स पर बने हुए है जिन लोगों ने ब्लाक फ्लेम मार्क धारन किया था वे और भी भयानत लग रहे थे और अंगिनत संग्राहकों ने इन में से किसी एक टुक्डे को रखने की कामना की दुर्भाग्य से इस तरह के चेहने टुक्डे बहुत दुरलब थे और अभी प्रत्येक टुक्डा पहले से ही काले बाजार में पचास चांदी के सिक्कों के लायक था फिर भी इतनी भारी कीमत पर भी कोई भी स्वेच्छा से अपना सामान नहीं बेचेगा अब ब्लाक फ्लेम ने खुद को फिर से प्रकट कर दिया था वह ऐसे शक्तिशाली मन कवच किट भी बेच रहा था यह उस कहावत की तरह था जिसने स्टार मून किंगडम को परिचालित किया था ब्लाक फ्लेम द्वारा उत्पादित कुछ भी निश्चित रूप से एक प्रीमियम उत्पाद होगा अभी हमारे पास कितना पैसा है संभरांत दल के नेता ने धीरे से बोलते हुए अचानक पार्टी चैट में पूछा भाई किन हमारे पास मुश्किल से 45 चांदी के सिक्के हैं अगर हम सभी 6 एक साथ अपना पैसा जमा करते हैं हम अपने उपकरनों की मरमत और कुछ औशधी खरीदने के लिए बहुत कठिनाई के बाद ही इसे इकठा करने में काम्याब रहे हैं आप यह नहीं सोच सकते हम सामान्य वेटस्टोन के लिए एकतर किये गए कठोर पत्थरों के एक हिससे का व्यापार करें फिर बाकी को बेच दें इसके अलावा हमारे द्वारा पहले प्राप्ट किये गए सभी रतनों को बेच दें इससे पहले कि कोई इस आर्मर किट का पता लगाए, हमें जितना हो सके उतना आर्मर किट खरीदने की ज़रूरत है जब तक हम अपने MT और HEALER को इन में से तीन मन आर्मर किट से लैस कर सकते हैं, तब तक हम नौर्मल मौट पार्टी डंगन को आसानी से साफ कर सकते हैं इसके अलावा, जब तक स्टार्श्ट्रीक इन मना आर्मर किट की बिक्री बंद कर देता है, तब तक हम अपने एक्स्ट्रा को उच्च कीमत पर फिर से बेच सकते हैं हमने जितना खर्च किया है, उसमें से अधिकाश को वापस पाने में हमें सक्षम होना चाहिए जब पार्टी के अन्य सदस्यों को अपने पार्टी नेता के शब्दों के पीछे के तर्ग का एहसास हुआ, तो उन्होंने तुरंट अपने पैसे जमा करना शुरू कर दिया और अपनी सभी खर्चीली वस्तूओं को जितना हो सके उतना बेसिक मन आर्मर किट खरीदने के लिए बेच दिया यदि उनके MT और मरहम लगाने वाले दोनों के पास मिस्टीरियस आइरन उपकरण का एक अतिरिक्ट टुकड़ा हो सकता है, तो वे कालकोठरी पर छापा मारने पर होने वाली मौतों की संख्या को बहुत कम कर सकते हैं अतिरिक्ट 240 रक्षा और 12 धीरच के साथ उनकी MT की ताकत अगले स्थर तक बढ़ जाएगी, उनका एंटी बॉस राक्षसों को बहुत अधिक आसानी से टैंक कर सकता है उलेख नहीं करने के लिए उनके मरहम लगाने वाले को भी अपग्रेड प्राप्थ होगा इसके तुरंत बाद कुलीन पार्टी के MT और मरहम लगाने वाले प्रत्येक ने तीन बेसिक मैना आर्मर किट को अपने उपकर्णों से बांथ दिया पार्टी ने भविश में उपयोग के लिए एक अतिरिक्ट टुकडा भी खरीदा मैंना आर्मर किट के बारे में पता लगाया था कई अन्यसंभरांत पार्टीयों और स्वतंत्र खिलाडियों ने जो स्टारस्ट्रेक ट्रेडिंग फर्म में भटक गए थे आर्मर किट की खोज के बाद गुप रूप से अपनी संपत्ती बेच दी थी कुछ खिलाडी जो वास्तव में धनी थे यहां तक की आर्मर किट खरीदने के लिए उच्च कीमत पर सिक्के खरीदने तक चले गए नतीस्तन पचास बेसिक माना आर्मर किट चुपचाप स्टारस्ट्रेक ट्रेडिंग फर्म से गायब हो गए रात के दौरान जब चाद चमकीला था और तारे कम थे तो कई खिलाडी पब में आराम करने और गपशप करने आते थे ओल्ड किन आज आपकी पार्टी इतनी खुश क्यों है तुम लोगों ने पीने के लिए इतनी महंगी शराब भी खरीद ली मुझे मत बताओ आज तुम्हारा जन्मदिन है एक अन्य कुलीन दल के एक दल के नेता ने पूछा हमारी तीन सिर्वाली भेडियों की पार्टी आज बहुत खुश है यहाँ मैं आपके नाइहेड़ेट बर्स पार्टी को आइस ब्लू स्पिरिट की इस बोतल से ट्रीट करूँगा क्या तुम लोगों ने इसे अमीर बना दिया आप इतने उदार क्यों हो रहे है यह एक उच्च गुनवत्ता वाली शराब है जिसकी कीमत तीन चादी के सिक्के है बेशक आज हमारी पार्टी पहली बार एक हार्ड मौट पार्टी काल कोठरी को साफ करने में काम्याब रही हम उस काल कोठरी के छापे से अपने MP के लिए Mysterious Siren Equipment का एक टुकड़ा प्राप्त करने में भी काम्याब रहे कल हम एक और हार्ड मौट पार्टी काल कोठरी पर छापा मारने की योजना बना रहे है बार के अंदर के अन्य खिलाडी तुरंक चौक गए जब उन्होंने सुना कि किसी ने हार्ड मौट पार्टी डंग्न को साफ करने में काम्याबी हासिल की है उन सभी ने किन नाम के खिलाडी को ईश्या भरी निगाहों से देखा पूरे वाइट रिवर्सिटी में, एक हार्ड मॉड पार्टी कालकोथरी को साफ करने में काम्याब होने वाली स्वतंत्र पार्टीओं की संख्या को एक के हाथों में गिना जा सकता है बूढे किन शेखी बगार ना बंद करो क्या आपको लगता है कि मैं आपकी पार्टी की ताकत के बारे में नहीं जानता हार्ड मॉड का उलेख नहीं करने के लिए आप लोगों को अभी भी एक सामान्य मॉड पार्टी काल कोथरी को साफ करने के लिए जीवन और मृत्यू से संधर्श करना होगा नान हेड़ेड बर्ड्स पार्टी के नेता को विश्वास नहीं हुआ हाँ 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 यदि यह अतीत में होता तो निश्चित रूप से यह असंभव होता हाला कि हमारी पार्टी के एमटी के पास अभी एक हजार से अधिक डिफेंस और 1600 HP हैं किनने खुशी से शेखी बढ़ारी इस जानकारी से नाइन हेड़ेड बर्ड्स पार्टी के नेता को बहुत धक्का लगा आखिरकार वह और दूसरी पार्टी के नेता एक दूसरे को लंबे समय से जानते थे इसलिए वह किन को उपर से नीचे तक जानता था पहले 3-headed wolves MP इतना शक्तिशाली नहीं था वह 9-headed birds MP से भी छोटे अंतर से कमजोर था कुछ जांच परताल के बाद 9-headed birds ने 20 silver coins खर्च कर उस रहसे को प्राप्त किया जिसका इस्तमाल तीन सिर वाले भेडियों ने एक hard mod party डंगन को साफ करने के लिए किया था 3-headed wolves की सफलता का मुख्यकारण बेसिक मैना आर्मर किट का योगदान था दिन के दौरान 3-headed wolves उन पार्टियों में से एक थे जिन्होंने गुप रूप से star strike trading firm से बेसिक मैना आर्मर किट खरीदे थे अपने नए बहतर MP और मरहम लगाने वाले के साथ काल कोठरी के साथ अपनी परिचित्ता के अलावा उन्होंने अंतह वह उपलब्धी हासिल करने में काम्याभी हासिल की जिसका लक्ष सभी स्वतंत्र दलों ने एक hard mod party काल कोठरी को साफ करना था खिलाडियों को एक दूसरे के साथ व्यापार करने की अनुमती देने के लिए White River City के रातरी बाजार का आयोजन किया गया था डार्क स्टार के लगातार विग्यापन के कारण आज बाजार में चहल पहल बढ़ गई थी डार्क स्टार से उननत वेट स्टोन खरीदने के लिए कई संगों ने बड़ी मातरा में हार्ट स्टोन और सिक्के एकतर किये थे खिलाडियों ने पूरे प्लाजा में स्टॉल लगाने में खुद को व्यस्त कर लिया जहां बाजार होगा जैसा कि निलामी घर की सेवाओं का उपियोग करने के लिए किसी को भारी प्रसंसकरन शुल्प का भुगतान करना पड़ता था कई खिलाडियों ने इसके बजाए आज अपनी संचित लूट को बेचने का विकल्प चुना था इस बीच इस प्लाजा में स्थापित कई स्टालों में सबसे अधिक ध्यान आकरशित करने वाला डार्क स्टार का था क्योंकि वर्तमान में डार्क स्टार के स्टॉल के सामने कई सो खिलाडी खड़े थे यह देखकर अकेला अत्याचारी का हृदय खुशी से जूम उठा कल आने तक डार्क स्टार वाइट रिवर सिटी में सबसे धनी गिल्ड बन जाएगा और बहुत जल्द वे स्टारस्टिक ट्रेडिंग फर्म को भी पार कर जाएंगे वे वाइट रिवर सिटी की आर्थिक जीवन रेखा के स्वामी बन जाएंगे उस समय औरोबोरोस भी डार्क स्टार के लिए एक मैच नहीं होगा बाजार शुरू होने के आधे घंटे बाद कुछ अजीब हुआ इस घटना के कारण बहुत सारे गेड अपने विचारों में सुस्थ हो गए और यहां तक की अकेला अत्याचारी भी पूरी तरह से गुंगा हो गया क्या कोई मुझे बता सकता है कि यहां क्या हुआ है खाली प्लाजा की ओर इशारा करते हुए अकेला तानाशाह दहाडा बॉस मैंने अभी अभी कुछ पूछ ताच की और पाया कि स्टारस्ट्रेक ट्रेडिंग फर्म ने इसी तरह अपने उत्पादों की कीम्तों में कमी की है हमारी कीम्तों के समान होने के अलावा उन्होंने एक नया उत्पाद भी जारी किया है मैंने सुना है कि उत्पाद ब्लाक फ्लेम द्वारा बनाई गई एक बेसिक मैना आर्मर किट है जब तक कोई इस कवच किट को अपने उपकरनों से बांधता है तब तक वे अपनी विशेशताओं और रक्षा में एक बड़ा सुधार प्राप्त करेंगे यदि कोई खिलाडी अपने उपकरन में तीन टुकडे बांधता है तो यह एक अतरिक्त शीर्ष स्तरिय मिस्टीरियस साइरन रैंक वाले ब्रेस्ट प्लेट के बराबर होगा हाला कि स्टार स्ट्रेक ने आर्मर किट की बिक्री को प्रती दिन पचास तक सीमित कर दिया है इसलिए हर कोई आइटम के बजाए कतार में लग गया काला लौ क्या वह स्टार मून किंगडम का मुख्य जालसाज नहीं है वह स्टार स्ट्रेक ट्रेडिंग फर्म के साथ काम क्यों करेगा अकेला अत्याचारी की भाँहों पर जुर्रिया पढ़ गई उन्होंने ब्लाक फ्लेम के बारे में अफवाहें भी सुनी थी हाला कि वह आदमी बहुत रहसिमय था इसलिए किसी को भी इस बात का कोई ठोस अंदाजा नहीं था कि कौन सी बड़ी ताकत उसके पीछे खड़ी है जंता केवल यह जानती थी कि ब्लाक फ्लेम का समर्थन करने वाली एक गहरी छिपी हुई प्रमुख शक्ती थी तो क्या हुआ अगर वह मुख्य जालसाज है अकेला अत्याचारी ने उभास किया चुँकि ब्लाक फ्लेम इतनी अच्छी वस्तु बना सकता है हमें केवल इसे भी बनाने की जरूरत है बेसिक मन आर्मर किट की तुरंट जाच करें पता लगाए कि हम फोर्जिंग डिजाइन कहां से प्राप्त कर सकते है मैं वास्तव में ब्लाक फ्लेम को धन्यवाद देना चाहता हूँ कि उसने हमें यह शांदार व्यावसायक अफसर दिया बॉस इस दबेस्ट मैं इसकी तुरंट जाच करूंगा इस बीच स्टार स्ट्रीक ट्रेडिंग फर्म में पहले से ही इमारत के बाहर लोगों की कतार लगी हुई थी कठोर पत्थरों का एक धेर कम कीमत पर बेचना अगर आप रुची रखते हैं तो यहां आएं तीस चांदी के सिक्कों के लिए स्तर दसकांसे कुलहाडी चांदी के सिक्के उची कीमत पर ख्रीदना तुम्हारे पास जितना है मैं ले लूँगा अंजाने में स्टार स्ट्रीक ट्रेडिंग फर्म के बाहर एक बाजार बन गया था हाला कि खिलाडी वहां स्टॉल नहीं लगा सकते थे फिर भी वे आमने सामने व्यापार कर सकते थे तकलिफ दे होने के बावजूद इतनी छोटी सी बात पर किसी को फर्क नहीं पड़ेगा आखिरकार वे वर्तमान में जितना हो सके उतना पैसा बनाने की कोशिश कर रहे थे जब तक स्टार स्ट्रीक ट्रेडिंग फर्म ने बेसिक माना आर मर्किट को फिर से बेचना शुरू किया तब तक वे अधिक से अधिक खरीद लेंगे जबकि हर कोई इमारत के बाहर लाइन में खड़ा था कई ने एक दूसरे के साथ बातचीक शुरू कर दी थी वे बेसिक माना आर मर्किट के प्रभावों के बारे में शेखी बढ़ारने लगे थ्रिहेडेड बूल्व्स पार्टी ने जो हासिल किया था वह विशेश रूप से कई स्वतंत्र पार्टीयों के लिए इर्शा का विशय बन गया था इस बीच यह खबर जितनी फैलती गई उतनी ही तूल पकड़ती गई वर्तमान में अफवाहों का उलेक है कि तीन सिर वाले भेडिये मूल रूप से एक सामान्य मौट पार्टी कालकोठी को भी साफ नहीं कर पाए थे हाला कि जब उनके MP और मरहम लगाने वाले ने अपने उपकरनों के लिए तीन बेसिक मैना आर्मर किट बांधे थे तो पार्टी तुरंत लेवल दस हैल मौट पार्टी डंगन पर छापा मारने में सफर रही उन्होंने छापे से एक सीक्रेट सिल्वर रैंक की शीड और कई अन्य मिस्टीरियस आयरं सेट एक्विपमेंट के टुकडे भी प्राप्त किये थे जिससे उनकी टीम की शक्ती विशेशग्यों की एक पार्टी के रूप में बढ़ गई थी कुछ ने कहा कि तीन सिर्वाले भेडिये वर्तमान में पहले दरजे के गिल्ड के कुलीन सदस्यों से भी ज्यादा मजबूत थे इस अफवाह के कारण कई स्वतंत्र खिलाडी बेसिक मैना आर्मर किट के लिए तरस गए वे आर्मर किट प्राप्त करना चाहते थे और बड़ी सफलता प्राप्त करना चाहते थे बेसिक मन कवच किट पर ध्यान केंदरित करने वाले स्वतंत्र खिलाडियों के अलावा विभिन गिल्डों ने भी कारवाई करना शुरू कर दिया था उन्होंने ब्लाक फ्लेम से संपर्क करने के तरीकों के बारे में सोचने की कोशिश की वे बड़ी संख्या में आर्मर किट सीधे उससे खरीदना चाहते थे आखिरकार यदि वे अपनी विशिष्ट टीम के प्रत्येक सदस्य को तीन बेसिक माना आर्मर किट से लैस कर सकते हैं तो उनकी टीम की ताकत पूरी तरह से अलग स्टर तक बढ़ जाएगी उस समय बीस मैन हेल मौर टीम डंगन को जीतना अब सपना नहीं होगा एक कदम पीछे लेते हुए भले ही वे नर्मर को साफ नहीं कर पाए अगर वे हार्ड मौर को साफ करने में काम्याब रहे तो भी वे बहुत लाब उठा सकते थे इसलिए उनके लिए बेसिक मन कवच के प्राप्त करना ज़रूरी था दी, दी, दी स्नो बिग ब्रदर ब्लाक फ्लें आफ्लाइन है जाओ युएरू ने चिंतित होकर पूछा जिंटल स्नो ने अपना सिर हिलाते हुए कड़वाहट से कहा मैंने वास्तव में ब्लाक फ्लें को कम करके आका है मूल रूप से मैंने सोचा था कि डार्क स्टार द्वारा एडवास्ट विट स्टोन्स और इंटर्मेडियेट पोशन्स का खुलासा करने के बाद उन्हें एक छोटा सा जट्टा लगेगा हाला कि मैंने कभी नहीं सोचा था कि वह इस तरह के कार्ड का खुलासा करेंगे जिससे सभी हैरान रह जाएंगे जेंटल स्नो का मानना था कि उसे ब्लाक फ्लेंड नाम के आदमी के बारे में अच्छी समझ है हाला कि बार-बार ब्लाक फ्लेम ने उनकी अपेक्षाओं को पार करना जारी रखा यह ऐसा था जैसे ब्लाक फ्लेम ने दो कार्ड निकाले हूँ एक सफेद और एक काला दूसरों को यह अनुमान लगाने के लिए मजबूर किया कि वह कौन सा कार्ड प्रकट करेगा हाला कि अंत में उसने एक ग्रे कार्ड निकाल कर सभी को आश्चर्यचकित करते हुए अप्रत्याशिक किया गौड्स दोमेन में रात वास्टव में दिन था इस समय अथर्व ने पहले ही खेल से लॉग आउट कर दिया था और अपने शरीर को प्रशिक्षित करना शुरू कर दिया था इसलिए उन्हें वाइट रिवर सिटी में चल रही मौजूदा गतिविधियों के बारे में बिल्कुल भी जानकारी नहीं थी जब से अथर्व अपने नए अपार्टमेंट में चले गए थे हर सुबह उठने के बाद सबसे पहले उन्होंने पोशक तत्वों की एक बोतल पी थी इसके बाद वह मासपेशियों को मजबूत बनाने वाले व्यायाम के 20-60 और 10 किलोमिटर सुबह की दौर पूरी करते थे ओशक तत्वद्रव अपेक्षा के अनुरूप असाधारण है मेरी वर्तमान काया स्कूल के लड़ने वाले समाज के एक सामान्य सदस्य के स्तर पर होनी चाहिए अपनी सुबह की दौर समाप्त करने के बाद अथर्व ने अपने शरीर की वर्तमान स्थिती का मोटा अनुमान लगाया हाला कि यदि वह अधिक सटीक अनुमान चाहता था, तो उसे एक उप्युक्त प्रशिक्षन कक्ष में अपनी क्षमताओं का परीक्षन करना होगा पिछले कुछ दिनों में अपने शरीर को प्रशिक्षित करने और मजबूत करने के बाद अधर्व अब पहले जितना कमजोर और पतला नहीं रहा था वर्तमान में अधर्व का शरीर काफी मजबूत हो गया था, जिससे दूसरों को यह एहसास हो रहा था कि यह जीवन शक्ती से भरा हुआ है हमेशा की तरह अपनी दैनिक कसरत की दिंचर्या को पूरा करने के बाद अधर्व ने वर्कशॉप का दौरा किया और इसकी वर्तमान नवीनी करन प्रगती की जाँच की